Good morning to all of you and welcome back to my online classes. I am doctor ASHOK YADAV. अब बच्चों आज हम डिस्कस करेंगे एक बहुत ही इम्पोर्टेंट टॉपिक के विषय में जिसका नाम है बायोटेक्नोलॉजी। बच्चों बायोटेक्नोलॉजी हम लोगों के कॉम्पिटिटिव पॉइंट ऑफ व्यू से, academic पॉइंट ऑफ व्यू से तो इम्पोर्टेंट है ही, साथ ही साथ बच्चों हम लोगों के दैनिक जीवन में भी इसका बहुत ज़्यादा उपयोग है, अर्थात इसको जानना बहुत ज़रूरी है। चाहे वो कोई भी पर्सन हो बच्चों, सबको बायोटेक्नोलॉजी के विषय में जानना ज़रूरी है, क्योंकि आज का किसान भी बायोटेक्नोलॉजी के माध्यम से खेती करता है, आज के बिजनेसमैन भी बायोटेक्नोलॉजी के माध्यम से अपना प्रोडक्ट, अपना बेवरेज तैयार करते हैं। तो आज आइए बच्चों हम इसी वीडियोस के माध्यम से बायोटेक्नोलॉजी के बहुत सारे इंपॉर्टेंट फैक्ट्स को जानने की कोशिश करेंगे, इनके इंट्रोडक्शंस को जानेंगे। साथ ही साथ हम ये भी देखेंगे कि बायोटेक्नोलॉजी का यूज किस किस फील्ड में किया जाता है और क्या-क्या इसके यूजेज हैं। ठीक बच्चों, तो इस वीडियोस के माध्यम से हम ये बात करेंगे। तो let's we start about the biotechnology. तो सबसे पहले हम ये देखते हैं कि बच्चों बायोटेक्नोलॉजी का शाब्दिक अर्थ क्या होता है। जैसा कि नाम से स्पष्ट है, बायो प्लस टेक्नोलॉजी, अर्थात किसी जीव के अंदर किसी तकनीकी द्वारा, किसी अभियांत्रिकी द्वारा, अर्थात किसी इंजीनियरिंग के द्वारा जो मॉडिफिकेशन किया जाता है जीन में, और उस जीन के मॉडिफिकेशन से जो हम लोग अपना मनचाहा प्रोडक्ट तैयार करते हैं बच्चों, और वो मनचाहा प्रोडक्ट के द्वारा जो ह्यूमन वेलफेयर के लिए बहुत उपयोगी होता है, इन्हीं सब के विषय में हम आज इस वीडियोज़ के माध्यम से बच्चों डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले हम ये जान लेते हैं कि बायोटेक्नोलॉजी शब्द किसने दिया। ठीक बच्चों, तो the term biotechnology was first coined by the Ehrlich in 1917, अर्थात सन 1917 ईस्वी में सबसे पहले बायोटेक्नोलॉजी शब्द जो है बच्चों वो एर्की साहब ने दिया। किसने दिया बच्चों? एर्की साहब ने। लेकिन अगर ये बात आ जाए बच्चों कि who is the father of the biotechnology, क्योंकि ये तो बायोटेक्नोलॉजी शब्द एर्की साहब ने 1917 ईस्वी में दिया था, लेकिन अगर हम ये जानें कि बायोटेक्नोलॉजी के जनक कौन है, बायोटेक्नोलॉजी के पिता कौन है, तो Paul Berg is the, uh, father of the biotechnology. आप इसको कहीं रिमार्क कर लेंगे बच्चों, कहीं लिख लेंगे, it is very very most important for the examination point of view, ये बहुत ज़्यादा पूछा जाता है। तो Paul Berg is the father of the biotechnology, P A U L B E R G. तो Paul Berg is the father of the biotechnology. Paul Berg को बायोटेक्नोलॉजी का पिता कहा जाता है, जबकि बायोटेक्नोलॉजी शब्द सबसे पहले एर्की ने सन 1917 ईस्वी में दिया। आइए अब हम जान लेते हैं कि what is the appropriate definition of the biotechnology. Biotechnology का डेफिनेशन क्या होता है, किसको कहते हैं बायोटेक्नोलॉजी, हम आइए सरल शब्दों में, सरल अर्थों में जानने की कोशिश करते हैं। Biotechnology is the use of the biotechnic, uh, biological process, organism and system to manufacture products, uh, intended to improve the quality of the, uh, human life. Very very most important बच्चों, आप इसको जानिए। बायोटेक्नोलॉजी किसी बायोलॉ किसी बायोलॉजिकल प्रोसेस का वो यूज है, अर्थात बायोटेक्नोलॉजी बायोलॉजिकल प्रोसेस या किसी ऑर्गेनिज्म या उसके सिस्टम का एक ऐसा उपयोग है बच्चों, अर्थात बायोटेक्नोलॉजी के माध्यम से हम किसी बायोलॉजिकल प्रोसेस का उपयोग करके, किसी ऑर्गेनिज्म का उपयोग करके या उसके सिस्टम का उपयोग करके एक ऐसा मैन्युफैक्चर, एक ऐसा प्रोडक्ट बनाते हैं जो ह्यूमन लाइफ के क्वालिटी को इम्प्रूव करे। ठीक बच्चों, अर्थात ह्यूमन वेलफेयर के लिए, ह्यूमन वेलफेयर के यूज के लिए, ह्यूमन लाइफ के क्वालिटी को इम्प्रूव करने के लिए बच्चों किसी बायोलॉजिकल प्रोसेस के द्वारा या किसी ऑर्गेनिज्म का यूज करके या किसी सिस्टम का यूज करके या किसी प्रकार के तकनीकी का यूज करके जो मनुष्य के लिए उसके यूजफुल प्रोडक्ट को बनाया जाए या उसके वेलफेयर को इम्प्रूव किया जाए या उसके क्वालिटी को बढ़ाया जाए बच्चों, उस टेक्निक को बायो, बायोटेक्नोलॉजी कहते हैं। तो एक बार फिर समझने की कोशिश करते हैं। Biotechnology is the use of the biological process, organism और system to manufacture products intended to improve the quality of the human life. अर्थात बायोटेक्नोलॉजी एक ऐसा प्रयोग है किसी बायोलॉजिकल प्रोसेस का, किसी ऑर्गेनिज्म का, किसी सिस्टम्स का, जिसके द्वारा एक मनचाहा प्रोडक्ट हम मैन्युफैक्चर कर सकते, कर सके और उसके द्वारा किसी मनुष्य के क्वालिटी को इम्प्रूव किया जाए। इसी टेक्निक्स को हम क्या कहते हैं बच्चों, बायोटेक्नोलॉजी कहते हैं। एक और अर्थों में अगर समझने की कोशिश करें, एक और डेफिनेशन को जाने बच्चों, तो the manipulation as through genetic engineering और ऑफ लिविंग ऑर्गेनिज्म और their component to produce useful, uh, useful usually commercial products such as the pest resistant crop, new bacterial strain और novel pharmaceuticals. अर्थात किसी नेचुरल स्ट्रेन में जेनेटिक इंजीनियरिंग के द्वारा जब हम उसमें मैनिपुलेशन करते हैं, बताएं जीन मैनिपुल-, जीन मैनिपुलेशन या जीन मॉडिफिकेशन, अर्थात किसी ऑर्गेनिज्म के जो नेचर ने दिया है बच्चों, जो नेचुरल स्ट्रेन है, तो किसी ऑर्गेनिज्म का जो जेनेटिक कॉन्स्टिट्यूएंट्स है, जेनेटिक कॉन्स्टिट्यूएंट्स में हम किसी टेक्निक्स के द्वारा अर्थात बायोटेक्नोलॉजी के द्वारा जब हम उसमें मैनिपुलेशन करते हैं, उसके जीन का मॉडिफिकेशन कर देते हैं बच्चों, किसी डिजायर्ड जीन को ले आकर उसमें हम फिट कर देते हैं जो हमको चाहिए, जो हमारा मनचाहा प्रोडक्ट हमको बनाना है, उसके लिए रिस्पॉन्सिबल जो डिजायर्ड जीन है बच्चों, उस डिजायर्ड जीन को जब किसी स्ट्रेन के साथ हम जोड़कर उसको मैनिपुलेट कर देते हैं, उसको मैनिपुलेट करते हैं या मॉडिफाइड कर देते हैं बच्चों, तो उस मॉडिफिकेशंस के द्वारा उस मॉडिफिकेशंस के द्वारा जब हम क्या करते हैं बच्चों, एक नया कमर्शियल प्रोडक्ट्स तैयार करते हैं। कैसा बच्चों, उस नए प्रोडक्ट्स के द्वारा एक जो नया कमर्शियल प्रोडक्ट तैयार करते हैं, जैसे हम बात करें पेस्ट रेजिस्टेंट क्रॉप, अर्थात कोई ऐसा क्रॉप जो किसी न किसी पेस्ट से प्रभावित हो रहा हो। जैसे हम बात करें बच्चों बीटी ब्रिंजल्स की बात करें या बीटी टोमेटो की बात करें, तो बीटी ब्रिंजल्स में बच्चों क्या होता है कि जो बैगन का जो पौधा होता है बच्चों, बैगन बैगन के पौधे में जो हम लोग अगर बात करें कि जो बैगन में कीड़ा पाया जाता है, तो बैगन का कीड़ा कैसे पहुँचता है वहाँ तक, एक आप ये जान लीजिए। कभी-कभी आप ये देखते हैं कि बैगन जो होता है बच्चों, उसका जो आ, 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 वो फल होता है वो बिल्कुल ऊपर से एकदम सही रहता है, देखने में ये नहीं लगता कि इसमें कीड़ा होगा, लेकिन जब आद, आ, आ, उसको आ, काटा जाता है तो उसमें देखते हैं कि बीच में कीड़ा आ जाता है। तो कहाँ से आ जाता है, सोचने वाली बात है। तो उसका जो कीड़ा होता है बच्चों, वो रूट के माध्यम से उसमें क्या करता है बच्चों, वो अर्थात वैस्कुलर सिस्टम्स के द्वारा वो कहाँ पहुँच जाता है, उसके फल में पहुँच जाता है, तो जड़ के माध्यम से एंट्री करता है। ठीक बच्चों, तो इस प्रकार से वैज्ञानिकों का ध्यान गया और उन्होंने सोचा कि ये जो ब्रिंजल है, ब्रिंजल को हम किस प्रकार से रेजिस्टेंस करें किसी इस पेस्ट से, जो इसको डैमेज करने वाला पेस्ट है, इससे रेजिस्टेंट कैसे किया जाए। तो उसके लिए क्या किया जाता है बच्चों, उसमें जेनेटिकली इंजीनियरिंग के द्वारा, अर्थात जेनेटिक जेनेटिक इंजीनियरिंग के द्वारा उसमें ऐसा टेक्निक्स डेवलप कर दिया गया है, जैसे ही वो कीड़ा उस ब्रिंजल के अंदर पहुंचेगा, खाने की कोशिश करेगा, वैसे वो क्या हो जाता है बच्चों, मर जाता है। तो एक ऐसा टेक्निक, अर्थात उसके लिए क्या कर दिया गया बच्चों, पेस्ट रेजिस्टेंट क्रॉप बना दिया गया है। ब्रिंजल को कैसा क्रॉप बना दिया गया बच्चों, पेस्ट रेजिस्टेंट क्रॉप बना दिया गया है, जिससे जैसे ही वो खाएगा वैसे वो मर जाए, क्योंकि उसको मारने के लिए ऐसा जीन डेवलप कर दिया गया है जिससे उसके अंदर क्या होता है बच्चों, जो ट्रांसलेशंस की प्रक्रिया होती है वो रुक जाती है, अर्थात ट्रांसक्रिप्शन नहीं होने पाता, ट्रांसलेशन नहीं होने पाता, जिसकी वजह से वो मर जाता है। इसको हम आगे वीडियोस में बताएंगे बच्चों बहुत डीपली, लेकिन यहाँ आप जानिए कि किसी भी स्ट्रेन में, किसी भी लिविंग ऑर्गेनिज्म के अंदर उसके जो जेनेटिक कॉन्स्टिट्यूएंट्स है बच्चों, जेनेटिक कॉन्स्टिट्यूएंट में जेनेटिक इंजीनियरिंग के द्वारा जो उसके जीन का मैनिपुलेशन किया जाता है, जो जीन का मॉडिफिकेशन किया जाता है बच्चों, इस टेक्निक को हम क्या कहते हैं, बायोटेक्नोलॉजी कहते हैं। और इस बायोटेक्नोलॉजी का यूज हम किस पर्पज़ से करते हैं, इसलिए करते हैं कि for the purpose of the pest resistant crop, किसी क्रॉप को पेस्ट के प्रति रेजिस्टेंट करने के लिए, न्यू बैक्टीरियल स्ट्रेन, अगर किसी बैक्टीरिया से हमको बहुत ज़्यादा एंजाइम्स प्राप्त करना है बच्चों, तो उस एंजाइम्स को प्राप्त करने के लिए हमको बैक्टीरियल स्ट्रेन में मॉडिफिकेशन करना पड़ता है, उसके जेनेटिक कॉन्स्टिट्यूएंट्स में हमको मॉडिफिकेशन करना पड़ता है, मैनिपुलेशन करना पड़ता है, जिससे वो ज़्यादा से ज़्यादा हाई यील्डिंग एंजाइम्स हमको दे सके, जो हमारे लिए बहुत यूजफुल होता है। जैसे हम बात ये करें बच्चों, कुछ हार्मोन्स को एक्सट्रैक्ट किया जाता है, जैसे हम इंसुलिन हार्मोन्स की बात करें तो इंसुलिन हार्मोन्स क्या होता है बच्चों, हमारे लिए बहुत ज़्यादा उपयोगी है, क्योंकि बहुत सारे पर्सन हैं जो डायबिटीज़ से सफ़र कर रहे हैं। तो इसके लिए क्या करते हैं बच्चों, इंसुलिन के लिए जो रिस्पॉन्सिबल डिजायर्ड जीन है वो किसी बैक्टीरियल प्लाज्मिड में क्या करते हैं बच्चों, उसको हम मैनिपुलेट करते हैं, उसमें डालते हैं और फिर हमको बहुत ज़्यादा हाई यील्डिंग अमाउंट में हमको हार्मोन्स मिल जाता है। तो इस प्रकार से कुछ ऐसे भी टेक्निक्स हैं जिनका यूज हम किस में करते हैं बच्चों, नोबेल फार्मास्यूटिकल्स में, अर्थात हमको बायोटेक्नोलॉजी के माध्यम से बहुत अच्छे से अच्छे ड्रग्स मिल सके, इसके लिए हम क्या करते हैं बच्चों, बायोटेक्नोलॉजी का यूज करते हैं। तो आप सही में अगर हम साधारण भाषा में ये समझना चाहें बच्चों, तो बायोटेक्नोलॉजी का यूज हम दो प्रकार से करते हैं। एक तो हम ये करते हैं कि किसी भी जीन के अंदर, अर्थात कुल, कुल मिला के ह्यूमन वेलफेयर के लिए किसी बायोलॉजिकल प्रोसेस के द्वारा, किसी ऑर्गेनिज्म का यूज करके, किसी सिस्टम का यूज करके, किसी आ, आ, सिस्टम आ, किसी प्रकार के तकनीकी का यूज करके जब हम ह्यूमन वेलफेयर के लिए मनचाहा प्रोडक्ट तैयार करते हैं तो बच्चों उसको हम बायोटेक्नोलॉजी कहते हैं। या फिर किसी नेचुरल स्ट्रेन में जब हम उसके जीन में मैनिपुलेशन कर दें, मॉडिफिकेशन कर दें बच्चों, तो मॉडिफिकेशंस के द्वारा भी ह्यूमन वेलफेयर में क्या किया जाता है बच्चों, उपयोगी उपयोग में लाया जाता है, ह्यूमन वेलफेयर के लिए उपयोगी हो जाता है। तो इन दोनों का यूज हम बायोटेक्नोलॉजी के माध्यम से करते हैं। तो आइए बच्चों हम ये जानते हैं कि बायोटेक्नोलॉजी के ब्रांचेस कितने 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 हैं। तो बायोटेक्नोलॉजी के हम दो ब्रांच के विषय में जानते हैं बच्चों। पहला होता है ओल्ड बायोटेक्नोलॉजी, दूसरा होता है मॉडर्न बायोटेक्नोलॉजी। ठीक बच्चों, अगर हम ये जानना चाहें, एक और इम्पॉर्टेंट चीज़ हम बच्चों आपको बता दें, जैसा कि अभी हम लोग डेफिनेशन में जान रहे थे कि बायोटेक्नोलॉजी का डेफिनेशन देख रहे थे किस प्रकार से मैनिपुलेशन किया जाता है। तो अगर हम इसमें ये देखें बच्चों, एक एग्जाम्पल के तौर पर मोटी मोटे चीज़ों में समझना चाहें तो बायोटेक्नोलॉजी का यूज कहाँ किया जाता है। जैसा कि बच्चों आपको पता है कि कुछ ऐसे इंसेक्ट भी होते हैं, कुछ ऐसे फायर फ्लाई भी होते हैं, फायर फ्लाइज होते हैं जो क्या करते हैं बच्चों, बायोल्यूमिनेसेंस होते हैं, अर्थात उनमें लाइट क्रिएट होता है। आ, आ, वो क्या होते हैं बच्चों, जगमगाते रहते हैं। जैसे हम जुगनू की बात करें तो जुगनू क्या होता है बच्चों, वो रात में जगमगाता है। तो वैज्ञानिकों का ध्यान गया कि हम लोगों को अगर जुगनू जैसा लाइट तैयार करना है किसी प्लांट के अंदर तो उसको क्या किया जाना चाहिए। तो इसमें वैज्ञानिकों ने क्या किया बच्चों की लाइट के लिए जो रिस्पॉन्सिबल जीन होता है जुगनू के अंदर, अर्थात जो फायर फ्लाइज होते हैं बच्चों, उनके लिए जो रिस्पॉन्सिबल जीन होता है, उस जीन ऑफ इंटरेस्ट को, उस डिजायर्ड जीन को एक्सट्रैक्ट करके, आइसोलेट करके अगर हम किसी प्लांट के अंदर इंजेक्ट कर दें बच्चों, तो वो प्लांट क्या हो जाएगा, बिल्कुल वैसे चमकने लगेगा। तो ये बच्चों बहुत बड़े आश्चर्य वाली बात नहीं है, ये किया गया है, ये हो चुका है। अर्थात जो फायर फ्लाइज हैं उनके जो जीन है, डिज़ायर्ड जीन है चमकने वाले, उनको टोबैको प्लांट में डाला गया है। किसमें डाला गया है बच्चों? टोबैको प्लांट में। और इसका यूज कहाँ किया जाता है बच्चों? जो हमारे रोड होते हैं, रोड के किनारे ऐसे प्लांट को लगा दिया जाता है जिससे हमको स्ट्रीट लाइट की ज़रूरत नहीं पड़ती है, वो रात में चमकते रहते हैं, है ना बच्चों। पूरे प्लांट जितने रोड के किनारे लगे रहेंगे वो क्या होते हैं बच्चों, दीप्त करते रहते हैं, अर्थात वो बायोल्यूमिनेसेंस हो जाते हैं और पूरे रात भर चमक, हालांकि चमक चमकते तो वो दिन भी है रात में भी है, लेकिन सूर्य के प्रकाश से वो दिन में नहीं दिखाई देते और रात में क्या होता है बच्चों, वो सब दीप्तिमान हो जाते हैं और चमकने लगते हैं। तो बायोल्यूमिनेसेंस के लिए जो रिस्पॉन्सिबल जीन है, डिजायर्ड जीन है या जीन ऑफ इंटरेस्ट है, वो फायर फ्लाइज से निकाल के टोबैको प्लांट में डाला गया है और वो स्ट्रीट लाइट के रूप में यूज किए जाते हैं। ऐसा हो रहा है। और दूसरा अगर इंपॉर्टेंट चीज़ हम ये देखें बच्चों की, जैसा कि आपको पता है कि जो ह्यूमन इंसुलिन के लिए जो इंपॉर्टेंट प्रोटीन है, ठीक बच्चों, ये भी रिस्पॉन्सिबल होता है। अर्थात जैसे मान लीजिए कोई किसी आदमी को डायबिटीज़ हो गया है तो डायबिटीज़ के लिए क्या करना पड़ता है बच्चों, इंसुलिन का पिल्स दिया जाता है या इंसुलिन का इंजेक्शन दिया जाता है। तो ये इंसुलिन आता कहाँ से बच्चों? एक्चुअल में इंसुलिन तो हमारे पैंक्रियाज के अंदर बनता है। अगर किसी आदमी का पैंक्रियाज डैमेज हो गया और इंसुलिन नहीं बन रहा है तो उसको डायबिटीज़ मेलाइटस होने की संभावना हंड्रेड परसेंट हो गई। अब वो डायबिटिक हो गया। अब उसको सही करने के लिए हमको क्या करना पड़ता है, बाहर से हमको इंसुलिन देना पड़ता है। अब वो इंसुलिन हम लाएँ कहाँ से? तो वैज्ञानिकों का पहले तो क्या होता है बच्चों, ओल्ड बायोटेक्नोलॉजी के माध्यम से ये होता था कि पहले इंसुलिन को ही एक्सट्रैक्ट किया, निकाल लिया जाता है। अर्थात तो, जो स्लॉटर्स होते थे बच्चों, जब पिग मर जाती थी या फिर सॉरी या फिर काऊ मर जाते थे, तो इसमें काऊ और पिग से निकाल कर पैंक्रियाज से ही क्या करते थे बच्चों, डायरेक्ट इंसुलिन को निकाला जाता था और फिर उसी इंसुलिन को किसी दूसरे ह्यूमन में इंजेक्ट किया जाता, अर्थात किसी जानवर बोवाइन पैंक्रियाज को निकाला जाता था, such as the cow as well as the pig. तो स्लॉटिंग के समय जब उनको स्लॉटिंग किया जाता था बच्चों, स्लॉटर्स के यहाँ से पैंक्रियाज को ले, ले लेते थे और पैंक्रियाज से इंसुलिन को एक्सट्रैक्ट करके और फिर किसी ह्यूमन बींग्स में उसको डाला जाता था। लेकिन यहाँ दो प्रॉब्लम्स आती थी बच्चों। एक तो ये आता है कि कितना स्लॉटिंग होगा, कितने जानवरों को मारा जाएगा, भाई ये इम्पॉसिबल था, कितने बहुत ज़्यादा वाइल्ड वेलफेयर पर प्रभाव पड़ रहा था, इकोसिस्टम डैमेज हो रहा था, तो कितने गायों का हत्या किया जाएगा, कितने पिग का हत्या किया जाएगा, तो ये पॉसिबल नहीं हो सका। दूसरी चीज़ यह है बच्चों कि जब आप किसी फॉरेन पार्टिकल्स को किसी दूसरे किसी ऑर्गेनिज्म का आप, आप एंट्री कराते हैं, चूँकि जब आप कोई बाहर का चीज़ उसके अंदर डालते हैं तो बाहर की चीज़ जो है वो एंटीजन होते हैं और उस एंटीजन के अगेंस्ट हमारे बॉडी में एंटीबॉडीज़ बन जाता है और तब एंटीजन एंटीबॉडी रिएक्शन हो जाता है। तो हमारे शरीर के अंदर जो हमारे डब्ल्यू बी सी हैं बच्चों, जो हमारे डब्ल्यू बी सी जो हमारे सैनिक हैं, वो इम्यून सिस्टम सेल्स जो हैं बच्चों, ये इम्यून सेल्स जो होते हैं वो रिस्पॉन्ड नहीं होने देते हैं, अर्थात बाहर का कोई एंटीजन है उसको वो सर्वाइव नहीं होने देते हैं और धीरे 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 उसके प्रभाव को ख़त्म कर देते हैं। और जो इम्प्लांटेड आर्गन होते हैं बच्चों, जो रिप्लेसमेंट किए जाते हैं वो भी सर्वाइव नहीं हो सकते हैं, अर्थात ख़त्म हो जाते थे, उनका प्रभाव समाप्त हो जाता था। तो कोई भी इंसुलिन अगर इंजेक्ट किया जाता था बच्चों तो वो इंसुलिन क्या होता था, वो प्रभावहीन हो जाता था। क्यों? क्यों? क्योंकि वो एंटीजन के रूप में हमारे शरीर के अंदर इंजेक्ट किया जाता था और हमारा शरीर एंटीबॉडी बनाने लगता था और वो इंसुलिन के प्रभाव को डैमेज कर देता है। क्योंकि बच्चों हमारी जो कोशिकाएँ हैं वो अपने कोशिकाओं को पहचानती हैं, बाहर का कोई भी प्रोटीन अगर आता है तो वो उसको क्या करते हैं, रिकॉग्नाइज कर जाते हैं और उसको वो किक आउट करके बाहर निकाल देते हैं, मार डालते हैं, उसको सर्वाइव नहीं होने देते हैं। तो ये तो प्रॉब्लम्स आ रहा है बच्चों, इसके लिए क्या करना होता है, तो वैज्ञानिकों का ध्यान गया तो अब ये क्या किया जाता है कि बच्चों वैज्ञानिकों का ध्यान ये गया कि जो ह्यूमन बींग्स बींग्स के लिए रिस्पॉन्सिबल ये इंसुलिन एंजाइम बनाने वाला जो जीन होता है बच्चों, जो जीन ऑफ इंटरेस्ट होता है या जो डिजायर्ड जीन होता है, इसी को निकाल के अगर किसी हम बैक्टीरिया के प्लाज्मिड में इसको डाल दें, क्योंकि प्लाज्मिड जो होता है बच्चों, बैक्टीरिया का जो प्लाज्मिड होता है वो सेल्फ डुप्लीकेटिंग होता है, बहुत तेज़ी से डुप्लीकेट करता है। तो चूँकि हमारा जो डिजायर्ड जीन उसके साथ लगा दिया जाएगा तो वो सेल्फ डुप्लीकेशन करेगा और बहुत सारे एंजाइम वो हार्मोन्स को तैयार करेगा और फिर हार्मोन्स को एक्सट्रैक्ट करके, चूँकि वो ह्यूमन का ही हार्मोन्स बन रहा है, उसके प्लाज्मिड में ह्यूमन का ही हार्मोन्स बन रहा है, वो कोई अंतर नहीं है। और फिर उस हार्मोन्स को निकाल कर हम किसी मनुष्य के अंदर जब हम इंजेक्ट कर देंगे तो चूँकि वो उसी का प्रोटीन है, उसी का हार्मोन्स है, तो वो उसको रिकॉग्नाइज कर लेगा, उसको पहचान जाएगा और फिर उसके लिए वो एंटीबॉडी का निर्माण नहीं करेगा। अब इस टेक्निक के द्वारा इंसुलिन तैयार किया जाता है, ठीक बच्चों। और पहले का जो मेथड्स था वो बहुत रफ एंड टफ था, अर्थात उससे बहुत अच्छा रिस्पांस नहीं आ रहा था। साथ ही साथ उसमें बहुत सारे एनिमल्स का हत्या किया जाता था, कितना स्लाटिंग किया जाएगा ये पॉसिबल नहीं हो सक रहा था। तो इसके लिए बच्चों अब नया जो टेक्निक्स अपनाया गया है, तो ह्यूमन इंसुलिन का भी जो मैन्युफैक्चरिंग किया जाता है बच्चों, ये बायोटेक्नोलॉजी के द्वारा किया जाता है। और एक और एग्जाम्पल्स अगर हम समझाने की कोशिश करें बच्चों, जैसा कि आप जानते हैं कि सबके घर में जो वॉशिंग पाउडर का प्रयोग किया जाता है, डिटर्जेंट वॉशिंग पाउडर का जो उपयोग किया जाता है बच्चों, वो सबके घर में होता है। तो आप उसको जानिए कि बायोटेक्नोलॉजी के फील्ड में इसमें क्या बहुत बड़ा परिवर्तन आया है। तो आप देखेंगे बच्चों की जो डिटर्जेंट पाउडर होता है वो करीब करीब चालीस पैंतालीस रुपये से लेकर दो सौ रुपये तक के मिलते हैं। जैसे हम बात करें तो जो सबसे कम दाम का जो होता है बच्चों वो व्हील मिलता है। व्हील कितना मिलता है? होता है चालीस पैंतालीस रुपये पर के जी मिल जाता है। और अगर हम यही बात करें उससे थोड़ा सा महंगे की बात करें अगर हम, तो उसमें अब आप जाएंगे तो घड़ी, तो घड़ी कितना होता है बच्चों, पचास से पचपन किलो, पच-, पचास से पचपन रुपये किलो मिल जाता है। उससे भी अच्छा अगर हम चलते हैं बच्चों तो टाइट्स होता है, लगभग सत्तर से अस्सी रुपये के जी मिल जाता है। और सबसे अच्छे की अगर हम बात करें बच्चों तो बहुत अच्छे अच्छे प्रोडक्ट्स आए हुए हैं वॉशिंग पाउडर में। जैसे हम सर्फ एक्सेल की बात करें तो सर्फ, सर्फ एक्सेल और कुछ और भी पाउडर हैं बच्चों जो करीब करीब दो सौ रुपये किलो के मिलते हैं। तो सोचने वाली बात है कि चालीस या पैंतालीस से लेकर दो सौ रुपये किलो के इतना ह्यूज डिफरेंसेस क्यों है, क्यों इतना विशाल डिफरेंसेस है दाम में? तो ये स्वाभाविक सी बात है बच्चों, ये दाम में इसलिए परिवर्तन है क्योंकि बायोटेक्नोलॉजी कहीं ना कहीं ज़्यादा डेवलप किया गया है सर्फ एक्सेल में।
जैसा कि आपको पता है कि जो हम लोगों में कपड़ा धोने की जो टेंडेंसी होती है बच्चों, वो किसकी वजह से होती है? अर्थात उसमें जो जैसे कोई दाग या कोई धब्बा लग जाता है तो उसको साफ़ करने के लिए उससे, अर्थात जो स्ट्रेन पड़ा होता है, जैसे बात हम ये करें कि टोमेटो सॉस, अगर टोमेटो सॉस हम लोगों के कपड़े पर पड़ गया है तो टोमेटो सॉस में क्या पाया जाता है? स्टार्च पाया जाता है। अब उस इस उस स्टार्च को हाइड्रोलाइज करने के लिए, उस स्टार्च को डाइजेस्ट करने के लिए रिस्पॉन्सिबल एंजाइम क्या होगा बच्चों? तो डिटर्जेंट में जो डाला जाता है वो एंजाइम डाले जाते हैं। जो सस्ते वाले डिटर्जेंट होते हैं बच्चों, उनमें एक एंजाइम डाला जाता होगा, जो उससे महँगा है उसमें दो एंजाइम डाला जाता है, जो ज़्यादा महँगा है उसमें तीन चार पाँच एंजाइम डाले जाते होंगे। और ये एंजाइम ही रिस्पॉन्सिबल होते हैं दाग या धब्बों को छुड़ाने के लिए। जैसे हम एग्जाम्पल के तौर पर हम पेश कर रहे हैं, जैसे हमने बात किया कि टोमेटो सॉस, तो टोमेटो सॉस में क्या होता है बच्चों, स्टार्च पाया जाता है। अगर किसी के कपड़े पर, हम लोग कपड़े पर जब टोमेटो सॉस गिर जाए तो उसको कैसे साफ किया जाता है, उसके धब्बे को कैसे समाप्त किया जाता है? तो उसे, उसके धब्बे को समाप्त करने के लिए क्या करेंगे बच्चों, हम लोग एक ऐसा पाउडर यूज करेंगे, एक ऐसा डिटर्जेंट पाउडर यूज करेंगे जिसमें स्टार्च को डाइजेस्ट करने वाला एंजाइम डाला गया हो। तो हम लोग जैसे सस्ता वाला है तो उसमें हम लोग डालते हैं छोटा मोटा जो धक्का धब्बा रहता है वो सही हो जाता है। लेकिन जब जैसे हमारे तेल का धब्बा है, फैट का, वो सॉरी प्रोटीन का धब्बा है या किसी एसिड का धब्बा है, तो इन सबको डाइजेस्ट करने के लिए बच्चों हमको महँगा से महँगा डिटर्जेंट यूज़ करना पड़ेगा जिसमें ज़्यादा से ज़्यादा एंजाइम डाले गए हों। अर्थात फैट को डाइजेस्ट करने के लिए उसमें क्या हो, लाइपेज एंजाइम हो। प्रोटीन को डाइजेस्ट करने के लिए उसमें क्या हो बच्चों, प्रोटीन के लिए प्रोटियोलिटिक एंजाइम हो। अगर हम टोमेटो सॉस स्टार्च का धब्बा है बच्चों तो उसको डाइजेस्ट करने के लिए क्या होना चाहिए बच्चों, अर्थात एमाइलेज एंजाइम। तो कुल मिला के जो एंजाइम्स हैं बच्चों वो उसके लिए रिस्पॉन्सिबल एंजाइम होना चाहिए, तभी वो उसको डाइजेस्ट कर पाए। क्यों? क्योंकि बच्चों जब तक जैसे हम लोग कपड़ा धुलते हैं तो कपड़ा धुलने का मतलब हाइड्रोलिसिस हुआ है ना। तो जो हम लोग जैसे हम लोगों के कपड़े पर सपोज that हम लोग कपड़ा पहनते हैं तो हम लोगों में पसीना होता है, तो पसीना के साथ साथ तो पसीना में क्या होता है, उसमें ऑयल ड्रॉप्स होते हैं, उसमें अर्थात लिपिड्स लग जाता है, फैट्स लग जाता है। साथ ही साथ कोई कपड़े पर हमारा कोई तेल गिर गया, घी गिर गया, तो उन सबको धोने के लिए बच्चों हमको क्या, हम लोग क्या कहते हैं कि सर्फ एक्सेल लाइए। तो सर्फ एक्सेल में क्या है बच्चों, अर्थात लाइपेज एंजाइम उसमें देखने को मिलेगा, proteolytic enzyme, lipolytic enzyme, amylolytic enzyme. तो कुल कुल एंजाइम जो होते हैं बच्चों वो महँगे वाले डिटर्जेंट में होते हैं और वो उसको क्या करते हैं बच्चों, उसको डाइजेस्ट करने का काम करते हैं, उसको हाइड्रोलाइज करने का काम करते हैं और हमारा धब्बा छूट जाता है और कपड़ा जो है बच्चों वो चमचमा जाता है। तो ये डिपेंड करता है कि कॉस्टली क्यों है। कॉस्टली होने का कारण यही है कि बायोटेक्नोलॉजी के द्वारा ज़्यादा से ज़्यादा एंजाइम किसी ऑर्गेनिज्म के द्वारा एक्सट्रैक्ट करके बच्चों उस डिटर्जेंट में डाला गया है। तो ये एंजाइम सब आए कहाँ से? अगर हम सबसे अच्छा बात ये समझे बच्चों की सबसे बड़ा एंजाइम्स अगर हम लोग अपने हमारे शरीर में बच्चों, हमारे डाइजेस्टिव सिस्टम में ऐसा कौन सा एंजाइम नहीं है जो नहीं है। प्रोटीन को हाइड्रोलाइज करने वाला भी प्रोटियोलिटिक एंजाइम है, लाइपेज अर्थात फैट और लिपिड्स को हाइड्रोलाइज करने वाला लाइपेज एंजाइम है, एमाइलेज को हाइड्रोलाइज करने वाला अर्थात जो फैट सॉरी स्टार्च कार्बोहाइड्रेट्स इन सबको डाइजेस्ट करने के लिए एमाइलेज एंजाइम है। तो इस प्रकार से जितने भी एंजाइम है बच्चों, सबसे ज़्यादा तो हमारे स्टमक के अंदर हमारे पाए जाते हैं, हमारे जीआईटी के अंदर पाए जाते हैं, गैस्ट्रोइंटेस्टाइनल ट्रैक के अंदर पाए जाते हैं। तो अगर हम लोगों के कोशिकाओं से एंजाइम्स के लिए जो डिज़ायर्ड जीन है बच्चों, उस डिज़ायर्ड जीन को निकाल कर किसी बैक्टीरियल प्लाज्मिड में लगा दिया जाए और हम ज़्यादा से ज़्यादा एंजाइम तैयार कर सकते हैं और फिर उसको डिटर्जेंट में डाल के उसको डाइजेस्ट कर सकते हैं। तो सबसे ज़्यादा साफ तो हमारा शरीर ही कर सकता है कि नहीं बच्चों, अगर हम ये कहें। इसीलिए हम लोग कहते हैं कि हम लोग चाहे जितना रफ एंड टफ चीज़ खा लें, वो सब हमारे जीआईटी के अंदर जाके साफ हो जाता है, हम लोग डाइजेस्ट कर देते हैं। क्यों? क्योंकि सबसे ज़्यादा डाइजेस्टिव एंजाइम्स तो हमारे शरीर के अंदर, हमारे जीआईटी के अंदर ही पाया जाता है और वही सब एंजाइम्स जो है वो डिटर्जेंट में डाले जाते हैं, है ना बच्चों। तो वो किसी न किसी ऑर्गेनिज्म के द्वारा एंजाइम को क्या करते हैं बच्चों, डिजायर्ड जीन को एक्सट्रैक्ट करके, आइसोलेट करके किसी प्लाज्मिड के अंदर, किसी बैक्टीरियल स्ट्रेन के अंदर उसको मैनिपुलेट किया जाता है और ज़्यादा से ज़्यादा एंजाइम निकाल के हम लोग डिटर्जेंट में डालते हैं और वो डिटर्जेंट हम लोगों के लिए अर्थात ह्यूमन वेलफेयर के लिए यूजफुल होता है। इन्हीं सब टेक्निक्स को हम बायोटेक्नोलॉजी के अंदर अंतर्गत जानेंगे। तो इसका बहुत सारे यूजेस हैं बच्चों, और अगर एग्जाम्पल के तौर पर लें तो हम कितना एग्जाम्पल पेश करेंगे, बहुत सारे एग्जाम्पल्स हैं। अगर आप देखेंगे तो कहीं ना कहीं ये ह्यूमन वेलफेयर के लिए बहुत उपयोगी। जैसे हम लोग ये देखें कि आज किसान भी क्या करता है बच्चों, हाइब्रिड प्रजातियां लगा रहा है। अगर हम देखें तो फसल में हाइब्रिड प्रजातियां लगाता है, तो हाइब्रिड प्रजातियों में ये मॉडिफिकेशन कहाँ से आता है, जेनेटिक इंजीनियर। अर्थात आज का जो हाइब्रिड प्रजातियां फसलें लगाई जाती हैं वो हंड्रेड परसेंट प्रोडक्शन देती हैं, हंड्रेड परसेंट प्रोडक्टिविटी में है, अर्थात किसी प्रकार का कोई रेसेसिव ट्रेट्स नहीं देखने को मिलता है, हंड्रेड परसेंट डोमिनेंट ट्रेट्स देखने को मिलता है। जो पहले एक बीघे में पाँच क्विंटल होता था वो पचास क्विंटल में कन्वर्ट हो चुका है। कैसे? वो केवल बायोटेक्नोलॉजी का कमाल है। तो बायोटेक्नोलॉजी के द्वारा प्लांट के रेसेस को सुधारा गया है, बायोटेक्नोलॉजी के द्वारा ह्यूमन रेसेस को सुधारा गया है, बायोटेक्नोलॉजी के द्वारा हमारे टेक्निक्स को मॉडिफाइड किया गया है, बायोटेक्नोलॉजी के द्वारा हमारे बैक्टीरियल स्ट्रेन को अर्थात रिकम्बिनेंट डीएनए को डेवलप किया गया है। ये सब जितना भी चीज़ है बच्चों वो बायोटेक्नोलॉजी के माध्यम से ही किया गया है। आइए बच्चों अब हम जान लेते हैं कि बायोटेक्नोलॉजी के ब्रांचेस कितने हैं। तो बायोटेक्नोलॉजी के बच्चे दो ब्रांचेस हैं। नंबर एक होता है ओल्ड बायोटेक्नोलॉजी और दूसरा होता है मॉडर्न बायोटेक्नोलॉजी। तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं कि ओल्ड बायोटेक्नोलॉजी क्या होता है। Natural strain of of micro organism और cell line are being used for the productions of curd, wine, vinegar, bread, cheese etcetera. अर्थात बच्चों ये ओल्ड बायोटेक्नोलॉजी का मतलब ये होता है कि नेचुरल स्ट्रेन में, किसी माइक्रो ऑर्गेनिज्म के नेचुरल स्ट्रेन में, अर्थात जो नेचर ने दिया है, नेचर के द्वारा दिया गया जो कोई माइक्रो ऑर्गेनिज्म है उसके, उसका ही उपयोग करके जब हम कर्ड का निर्माण करते हैं, शराब का निर्माण करते हैं, चीज़ पनीर का निर्माण करते हैं, ब्रेड का निर्माण करते हैं, विनेगर या सॉरी विनेगर अर्थात सिरके का जो निर्माण करते हैं या मैन्युफैक्चरिंग करते हैं, तो उसको हम ओल्ड बायोटेक्नोलॉजी के अंतर्गत पढ़ते हैं। जैसा कि बच्चों आपको पता है कि जब बायोटेक्नोलॉजी का नामो निशान तक नहीं था तब भी हमारे घर की माताएँ दही जमाती थी। तो दही जमाने के लिए जो रिस्पॉन्सिबल माइक्रो ऑर्गेनिज्म है वो कौन है बच्चों? लैक्टोबैसिलस लैक्टिस। अर्थात उन्होंने किसी बायोटेक्नोलॉजी के द्वारा उसको नहीं प्राप्त किया था, वो नेचर ने दिया था। नेचर ने लैक्टोबैसिलस लैक्टिस को दिया है, जिसका उपयोग करके हम लोग क्या करते हैं, हम लोग करते हैं दूध को थोड़ा सा गर्म किया, दूध को गर्म करने के बाद उसमें थोड़ा सा मट्ठा डाल दिए या थोड़ा सा दही डाल दिए, तो देखते हैं कि सुबह से खूब बिल्कुल सॉलिड स्टेट में हमको देखने को मिल जाता है कि बहुत अच्छा अच्छा दही जम गया है, मुँह में पानी आ गया होगा, है ना। <laughs> तो इसमें क्या होता है बच्चों, तो हम लोग क्या करते हैं, अब बायोटेक्नोलॉजी का निर्माण हुआ है, हम लोग तो बायोटेक्नोलॉजी को अब जानते हैं, लेकिन बहुत एंशियंट काल से हमारी जो माताएँ हैं वो दही जमाने की जो प्रक्रिया है बच्चों वो करती चली आई हैं, और वो ओल्ड बायोटेक्नोलॉजी के द्वारा अर्थात नेचर के द्वारा दिया गया जो नेचुरल स्ट्रेंथ है माइक्रो ऑर्गेनिज्म का, such as the lactobacillus lactis, उसी के माध्यम से वो क्या करते थे बच्चों, दही जमाते थे। एक चीज़ हम आपको बता दें, बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है बच्चों, दही जमाने का जो सबसे बढ़िया टेक्निक्स है क्या है कि आप दूध जो गर्म करते हैं तो दूध को आप लगभग केवल पैंतीस से चालीस डिग्री सेंटीग्रेड अर्थात कुनकुने तक ही करें। क्यों? क्योंकि हमारे दूध में जो दूध हम लोग निकालते हैं, दूध में बहुत सारे ऐसे हैं जो हार्मलेस बैक्टीरिया भी होते हैं, जो नुकसानदायक बैक्टीरिया होते हैं, उनको मारने के लिए हम लोग जितना 40 से 45 डिग्री सेंटीग्रेड पर जो हार्मफुल बैक्टीरिया है बच्चे वो समाप्त हो जाते हैं। मान के चलिए आप 45 से 50 डिग्री सेंटीग्रेड तक हीट करिए, क्योंकि जो बैक्टीरिया होते हैं वो 40 डिग्री सेंटीग्रेड, जो हार्मफुल बैक्टीरिया होते हैं बच्चों 40 डिग्री सेंटीग्रेड के बाद वो मर जाते हैं, सर्वाइव नहीं कर पाते हैं। लेकिन जो दूध से दही जमाने के लिए जो रिस्पॉन्सिबल माइक्रो ऑर्गेनिज्म है बच्चों, जिसको हम लैक्टोबैसिलस लैक्टिस बैक्टीरिया कहते हैं, वो क्या होता है बच्चों, वो हाई टेम्परेचर पर मरता है। तो कभी भी दूध को बॉयल नहीं करना चाहिए, दूध को केवल कुनकुना तक ही रखना चाहिए। अगर आप दूध को कुनकुना तक रखते हैं और फिर उसमें मट्ठा या दही डाल के उसको जमाते हैं तो बच्चों बहुत अच्छा दही जमता है, बहुत ही अच्छा दही जमेगा। तो उसके लिए आपको क्या करना चाहिए, दही को, क्यों? क्योंकि आप ज़्यादा टेम्परेचर पर अगर उसको हीट कर देंगे तो जो यूजफुल बैक्टीरिया है लैक्टोबैसिलस लैक्टिस, जो जमाने वाले बैक्टीरिया हैं बच्चों, वो मर जाते हैं। कभी-कभी ये होता है कि हमारी माताएँ जो है बहुत ज़्यादा गर्म करके बॉयल करके भी जमाती हैं और दही जम जाता है, लेकिन वो उतना बढ़िया नहीं जम पाता कि बच्चों, क्योंकि वो जो जैसे दूध बॉयल कर दिए खूब, तो उसमें जितने भी हार्मलेस बैक्टीरिया थे, यूजफुल बैक्टीरिया थे, सब मर गए हैं। लेकिन बाद में जब उसमें वो दही या मट्ठा डालते हैं तो उसमें जो बैक्टीरिया होते हैं उनके माध्यम से वो जम जाता है, क्योंकि बैक्टीरिया बहुत तेज़ी से कल्चर भी करते हैं, तो वो कल्चर करते हैं और दूध दही को मतलब दूध को जमा देते हैं। लेकिन बच्चों उससे अच्छी वैरायटी में तब जम पाएगा जब दूध के भी जो बैक्टीरिया हैं वो भी सर्वाइव रहें। तो दूध में पाए जाने वाले जो लैक्टोबैसिलस लैक्टिस बैक्टीरिया है, जो यूजफुल बैक्टीरिया है बच्चों, वो भी जिंदा अगर रहते हैं और आप उसमें मट्ठा डाल के जमाते हैं तो वो बहुत अच्छा जमता है। ठीक बच्चों, तो ये हम जान लेते हैं बच्चों की जो नेचुरल बायोटेक्नोलॉजी था, वो सॉरी ओल्ड बायोटेक्नोलॉजी था, जिसमें नेचुरल स्ट्रेन अर्थात माइक्रो ऑर्गेनिज्म के नेचुरल स्ट्रेन के द्वारा ही, अर्थात किसी प्रकार का उसमें कोई मॉडिफिकेशन नहीं किया गया, किसी प्रकार का कोई जीन मैनिपुलेशन नहीं किया गया, केवल नेचुरल स्ट्रेन के द्वारा ही जब हम कर्ड का मैन्युफैक्चरिंग करते हैं, निर्माण करते हैं, या वाइन, शराब, जो शराब बनाने की प्रक्रिया है बच्चों वो बहुत पहले से एंशियंट काल से आया है, अर्थात शराब आज से नहीं बहुत पहले से बनाया जा रहा है, अर्थात सतयुग त्रेता द्वापर में भी आप देखेंगे तो उसका जिक्र कहीं ना कहीं आपको मिल जाता है, क्योंकि मदिरा समुद्र मंथन में जो मदिरा मिला था बच्चों, ये रेफरेंस है, एक उदाहरण है कि मदिरा जो है शराब बहुत पहले से बनता चला आया है। तो उस समय बायोटेक्नोलॉजी कहाँ था? उस समय तो केवल ओल्ड बायोटेक्नोलॉजी था, अर्थात नेचर के द्वारा दिया गया जो स्ट्रेन था उसी के माध्यम से शराब बनाने की प्रक्रिया हो रही थी। इसी प्रकार से सिरका, सिरका बनाने के लिए बच्चों जो रिस्पॉन्सिबल बैक्टीरिया है एसिटोबैक्टर एसिटाई, ये भी क्या होता है बच्चों, एक नेचुरल स्ट्रेन है जिसके जीन में किसी प्रकार का मॉडिफिकेशन किए बगैर ही सिरका बन जाता है। इसी प्रकार से ब्रेड बनाया जाता है, इसी प्रकार से चीज़ बनाया जाता है। तो bread, cheese, vinegar, wine, curd, इन सब का जो प्रोडक्शन है, जो मैन्युफैक्चरिंग है बच्चों, वो ओल्ड बायोटेक्नोलॉजी के द्वारा किया जाता है। आइए अगर हम बात करें कि मॉडर्न बायोटेक्नोलॉजी में क्या आता है, तो मॉडर्न बायोटेक्नोलॉजी में क्या होता है बच्चों, genetically modified organism are being used to enhance the productivity as well as produce new useful products. तो जेनेटिक मॉडिफिकेशंस के द्वारा, अर्थात किसी स्ट्रेन में जो नेचुरल ऑर्गेनिज्म है, जो माइक्रो ऑर्गेनिज्म है बच्चों, उनके जेनेटिक कॉन्स्टिट्यूएंट्स में किसी प्रकार का जेनेटिक इंजीनियरिंग के द्वारा जब उनमें जीन मॉडिफिकेशन किया जाए, जीन का मैनिपुलेशन किया जाए बच्चों, तो उस टेक्निक्स को हम मॉडर्न बायोटेक्नोलॉजी कहते हैं। तो आज के मॉडर्न बायोटेक्नोलॉजी में क्या करते हैं बच्चों कि हम किसी जो डिजायर्ड जीन हमारा होता है, जो जीन ऑफ इंटरेस्ट होता है, जिसको हम बनाना चाहते हैं हाई अमाउंट में, ह्यूज क्वांटिटी में बच्चों, उसका यूज हम करते हैं, उसको निकालते हैं और निकालने के बाद बैक्टीरिया प्लाज्मिड में हम क्या कर देते हैं बच्चों, उसको हम आ, आ, लगा देते हैं, अर्थात इस प्रकार से हम रिकम्बिनेंट डीएनए बना लेते हैं और उस रिकम्बिनेंट डीएनए को बच्चों हम किसी डिजायर्ड होस्ट के अंदर, अर्थात किसी आ, होस्ट के अंदर उसको हम डाल देते हैं और फिर वहाँ क्लोनिंग होता है, बहुत ज़्यादा अमाउंट में हमको वो प्रोडक्ट बन जाता है जो हम चाहते हैं। ठीक बच्चों, तो यही है genetically modified organism are being used to enhance the productivity as well as the produce new useful products, अर्थात प्रोडक्टिविटी को बनाना, बढ़ाना और साथ ही साथ किसी न्यू प्रोडक्ट को तैयार करना, कोई ऐसा जो ह्यूमन वेलफेयर के लिए यूजफुल हो उस न्यू प्रोडक्ट को बनाना, साथ ही साथ प्रोडक्टिविटी को इम्प्रूव करना, रेसेस को सुधारने के लिए बच्चों हम इसमें क्या कर रहे हैं कि जो नेचर के द्वारा दिया गया माइक्रो ऑर्गेनिज्म था उसमें हम जीन मैनिपुलेशन कर रहे हैं, हम छेड़खाड़ कर रहे हैं, छेड़छाड़ कर रहे हैं, तो जीन का मॉडिफिकेशन कर रहे हैं, जीन को मैनिपुलेट कर रहे हैं और इसके बाद इसके साथ ज़्यादा से ज़्यादा प्रोडक्शन हम ले रहे हैं और ज़्यादा से ज़्यादा न्यू रेसेस को बनाया जा रहा है, ज़्यादा से ज़्यादा मॉडिफाइड क्रॉप को तैयार किया जा रहा है, मॉडिफाइड एनिमल रेसेस को इम्प्रूव किया जा रहा है। ठीक बच्चों, तो ये जो टेक्नोलॉजी है ये मॉडर्न बायोटेक्नोलॉजी कहा जाता है।
आइए अगर हम जानें कि बायोटेक्नोलॉजी, मॉडर्न बायोटेक्नोलॉजी के कितने ब्रांचेस हैं, क्या-क्या हम लोग करते हैं, तो इट हैव सेवरल ब्रांचेस. अगर मॉडर्न बायोटेक्नोलॉजी की बात करें तो बच्चों मॉडर्न बायोटेक्नोलॉजी के बहुत सारे ब्रांचेस हैं जहां हम लोग इसका यूज करके, बायोटेक्नोलॉजी का यूज करके ज़्यादा से ज़्यादा प्रोडक्शंस को ले रहे हैं, ज़्यादा से ज़्यादा न्यू प्रोडक्ट को भी बना रहे हैं और उस प्रोडक्शन, उस जो स्ट्रेन है उसमें हम क्या कर रहे हैं बच्चों, ज़्यादा से ज़्यादा प्रोडक्टिविटी को डेवलप कर रहे हैं। जैसे हम पहले बात करें तो मेडिकल बायोटेक्नोलॉजी, अर्थात बायोटेक्नोलॉजी, मॉडर्न बायोटेक्नोलॉजी का प्रयोग करके हम मेडिकल के फील्ड में बहुत सारा इम्प्रूवमेंट कर रहे हैं और बहुत सारे मेडिसिन्स, बहुत सारे ड्रग्स का निर्माण हम लोग करते हैं। क्रॉप बायोटेक्नोलॉजी, जैसा कि हमने अभी अभी डिस्कस किया बच्चों की आज के किसान जो होते हैं हाइब्रिड क्रॉप अर्थात ट्रांसजेनिक प्लांट्स का यूज कर रहे हैं, ट्रांसजेनिक एनिमल्स का यूज कर रहे हैं। तो बायोटेक्नोलॉजी के द्वारा बच्चों क्रॉप में, जैसे हमने बताया बच्चों के पहले जो ओल्ड बायोटेक्नोलॉजी जो टमाटर हुआ करते थे बच्चों, उनका जो ऊपर वाला कवर होता है बच्चों वो बहुत आ, कोमल होता था, बहुत पतला होता था, जिससे वो गर्मियों के समय में स्पॉइल्ड कर जाते थे, बर्बाद हो जाते थे, सड़ जाते थे। तो अब बच्चों जो बीटी टोमेटो बनाया गया है बच्चों, तो बीटी टोमेटो में जो है वो क्या होते हैं कि उसमें एक ऐसा जीन डाल दिया गया है बच्चों, जिसकी वजह से जो उसके ऊपर वाला जो कवर है बच्चों वो क्या होता है, बहुत मोटा होता है और वो गर्मियों के समय में भी बिल्कुल सही बना रहता है। क्यों? क्योंकि वो स्पॉइल्ड नहीं हो पाता है। तो उसमें क्या किया गया बच्चों, जीन का मैनिपुलेशन किया गया है, जीन मॉडिफाइड कर दिया गया है, अर्थात उसमें एक ऐसा जीन डाल दिया गया जो ऊपर का कवर क्या करता है बच्चों, मोटा बना देता है और उसके अंदर जो सॉस है, जो जूस है बच्चों, वो पड़े रहते हैं और साथ ही साथ वो गर्मियों के समय में भी बिल्कुल ताज़े बने रहते हैं और बड़े टाइट बने रहते हैं। ठीक बच्चों, तो क्रॉप में भी क्या किया गया बच्चों, जैसे हमने बताया बीटी ब्रिंजल का प्रयोग मतलब मॉडिफिके बनाया गया है, बीटी टोमेटो बनाया गया है। इस प्रकार से बहुत सारे क्रॉप में भी मॉडिफिकेशन मॉडर्न बायोटेक्नोलॉजी के द्वारा किया गया है। अगर हम माइक्रोबियल बायोटेक्नोलॉजी की बात करें तो हमने बताया बच्चों कि बहुत सारे बैक्टीरिया में क्या किया गया है, एंजाइम्स को बनाने के लिए उनमें भी बहुत सारे micro microbial biotechnology micro micro organism को डेवलप किया गया है बायोटेक्नोलॉजी के द्वारा। इंडस्ट्रियल बायोटेक्नोलॉजी अर्थात बायोटेक्नोलॉजी के द्वारा हम अपने इंडस्ट्रीज़ में, जैसे हमने बताया बच्चों कि शराब बनाने के टेक्निक्स में भी सुधार किया गया है, चीज़, पनीर, इन सब में भी बच्चों बहुत सारा परिवर्तन किया गया है according to the modern biotechnology के द्वारा। तो ये सब ब्रांचेज हैं बायोटेक मॉडर्न बायोटेक्नोलॉजी में, किसका किसका यूज कहाँ कहाँ हो रहा है, तो कहाँ कौन कौन से हैं बच्चों, अर्थात medical biotechnology, crop biotechnology, microbial biotechnology as well as the industrial biotechnology, इन सब का, इन सब के फील्ड में हम मॉडर्न बायोटेक्नोलॉजी का यूज करते हैं। आइए बच्चों अगर हम जानें, आप प्रिंसिपल्स को जान लेते हैं कि what is the principles of the biotechnology. तो मॉडर्न बायोटेक्नोलॉजी के प्रिंसिपल, हालांकि बच्चों जो ओल्ड बायोटेक्नोलॉजी है वो तो आ ही रहा है, उसमें किसी प्रकार का कोई मॉडिफिकेशन करना ही नहीं पड़ रहा है, क्योंकि वो तो वैसे भी हो जा रहा है बिना किसी मॉडिफिकेशन के। जो हमको, क्योंकि बच्चों जब एम एस स्वामीनाथन साहब आए, ग्रेट साइंटिस्ट, तो उस समय से बच्चों हरित क्रांति आया है। ग्रीन रिवॉल्यूशन में बच्चों जो हम लोग देखे हैं कि जब हमारे यहाँ खाद्यान्न का बहुत बड़ा प्रॉब्लम था, हमारे यहाँ अनाज हो ही नहीं पा रहा है बच्चों। उसी समय से बायोटेक्नोलॉजी हमारे भारत में जो है अंगीकृत होके आया है। हमारे भारत में जो बायोटेक्नोलॉजी का उदय हुआ है बच्चों, वो प्रोफेसर एम एस स्वामीनाथन के ज़माने से हुआ है, क्योंकि वही सबसे पहले India में बायोटेक्नोलॉजी का रिवोल्यूशन करते हैं बच्चों। तो उसी समय से हमारे यहाँ मॉडर्न बायोटेक्नोलॉजी का जिक्र हुआ, बहुत तेज़ी से क्रेज हुआ है बच्चों, और इसके पहले हम लोग ओल्ड बायोटेक्नोलॉजी में ही चल रहे थे। तो आइए हम प्रिंसिपल्स को जान लेते हैं कि क्या प्रिंसिपल्स हैं बायोटेक्नोलॉजी के, मॉडर्न बायोटेक्नोलॉजी के विषय में। तो मॉडर्न बायोटेक्नोलॉजी के प्रिंसिपल्स को हम दो भागों में डिवाइड करके पढ़ते हैं बच्चों। पहला जो होता है वो जेनेटिक इंजीनियरिंग या R D N A technology, जिसको हम रिकम्बिनेंट डीएनए टेक्नोलॉजी कहते हैं। ठीक बच्चों, क्या कहते हैं बच्चों? जेनेटिक इंजीनियरिंग या रिकम्बिनेंट डीएनए टेक्नोलॉजी। और दूसरा जो होता है बच्चों वो केमिकल इंजीनियरिंग होता है। तो आइए सबसे पहले हम जान लेते हैं कि what is the recombinant DNA technology या जेनेटिक इंजीनियरिंग क्या होता है। डिजायर्ड एंड अनडिजायर्ड करेक्ट। अच्छा, हम अब ये बात करें बच्चों कि जेनेटिक इंजीनियरिंग के द्वारा हम लोग क्यों डिजायर्ड और क्यों अनडिजायर्ड की बात आती है। हम लोग केवल डिजायर्ड जीन को लेना चाहते हैं, क्योंकि हमको, क्योंकि बच्चों हम लोग अगर मॉडर्न बायोटेक्नोलॉजी में देखते हैं तो हमारा जो जीन होता है, जीन में बहुत अच्छे भी होते हैं और बहुत ख़राब भी होते हैं। तो हमको जैसे हम ये कहें कि हमारे शरीर में तो बहुत सारे एंजाइम्स हैं, अगर हमारे जीआईटी से हमको जो मान लीजिए हमको निकालना है एंजाइम, जो हमको तैयार करना है वो लाइपेज एंजाइम तैयार करना है, तो लाइपेज एंजाइम जब हम अपने एक जीन को, एक डीएनए को निकालेंगे तो उसमें तो हर एक, हर एक एंजाइम को बनाने के लिए रिस्पॉन्सिबल जीन होगा। तो अगर हम पूरे डीएनए का यूज करेंगे तो कोई मतलब नहीं, क्या हो जाएगा बच्चों, बिल्कुल कूड़ा बन जाएगा, कूड़ा का बड़ा बन जाएगा। क्योंकि हमको तो चाहिए, हमको जो मार्केट में कमी है, हमको चाहिए कौन सा एंजाइम तैयार करने के लिए, लाइपेज एंजाइम। तो लाइपेज एंजाइम के लिए जो रिस्पॉन्सिबल जीन होता है बच्चों, उसी को हमको निकालना होता है। तो उस रिस्पॉन्सिबल जीन को निकालने का जो प्रक्रिया होता है बच्चों, और जो रिस्पॉन्सिबल जीन होता है उसी का नाम होता है डिजायर्ड जीन, अर्थात जीन ऑफ इंटरेस्ट कहा जाता है। तो हमको जिस चीज़ को बनाना है, जिस चीज़ का प्रोडक्शन करना है, केवल उसी के लिए रिस्पॉन्सिबल जीन को निकालने के लिए हम लोग डिजायर्ड जीन निकालते हैं। तो हमको अनडिजायर्ड जीन लेने की क्या आवश्यकता है, इसलिए हम लोग केवल किसको सेलेक्ट करते हैं, डिजायर्ड जीन को सेलेक्ट करते हैं। क्योंकि हमारा जब एक जीन निकलता है बच्चों, हमारे उस जीन में सब हर एक कैरेक्टर्स को शो करने वाला चीज़ होता है उसमें, अर्थात पूरे कैरेक्टर्स इन्वॉल्व हैं एक जीन के अंदर। तो हमको जिस चीज़ को निकालना है, जो हमको ज़रूरत है, उसी ज़रूरत के लिए हमको उस जीन को निकाला जाता है। इसीलिए उसको हम क्या कहते हैं बच्चों, जीन ऑफ इंटरेस्ट कहते हैं या डिजायर्ड जीन कहते हैं। और हम अनडिजायर्ड जीन को नहीं निकालते। तो उसके लिए हम आगे बताएंगे, उसके लिए टेक्निक्स हैं कि किस प्रकार से हम डिजायर्ड जीन को आइसोलेट करते हैं, किस प्रकार से हम रिस्ट्रिक्शन इंडोन्यूक्लियेज एंजाइम का प्रयोग करके डिजायर्ड जीन को अलग करते हैं। यह हम आगे जब हम प्रोसेस पढ़ेंगे बच्चों तो प्रोसेस में हम जानने की कोशिश करेंगे। पहले आप यहाँ केवल इतना जानेंगे कि डिजायर्ड जीन क्या होता है, अनडिजायर्ड जीन क्या होता है। क्योंकि एक मैंने बताया कि जब एक आप पूरा थ्रेड निकालते हैं डीएनए का, तो उसमें दोनों चीज़ होता है, अर्थात डिजायर्ड जीन भी होता है, अनडिजायर्ड भी होता है। तो हमको केवल डिजायर्ड जीन चाहिए, जीन ऑफ इंटरेस्ट चाहिए, हम उसको आइसोलेट करते हैं।
दूसरी बात आती है रिकम्बिनेशन। क्या होता है रिकम्बिनेशन? री माने फिर से, कम्बिनेशन माने जुड़ना। तो हम लोग क्या करते हैं बच्चों कि जो हमारा डिजायर्ड जीन होता है वो किसी ऑर्गेनिज्म से आ, हम लोग क्या करते हैं उस डिजायर्ड जीन को आइसोलेट करते हैं और फिर उस डिजायर्ड जीन को कहाँ फिट करते हैं, अर्थात किसी बैक्टीरिया के प्लाज्मिड में उसी रिस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लियस की सहायता से जिससे हमने डिजायर्ड जीन को काटा है उसी मॉलिक्यूलर सीजर्स के द्वारा हम प्लाज्मिड को भी काटेंगे और प्लाज्मिड का वो एरिया जब काट के निकाल देंगे बच्चों जो, और सेम सीक्वेंस में काटना है, है कि नहीं बच्चों, बिल्कुल उसी का कॉम्प्लीमेंट कॉपी होना चाहिए। जब उसी का कॉम्प्लीमेंट कॉम्प्लीमेंट कॉपी होगा तभी वहाँ जाके वो फिट होता है। तो डिजायर्ड जीन को हम फिट करने के लिए प्लाज्मिड का उतना एरिया काटते हैं उसी रिस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लियस एंजाइम के द्वारा, और फिर वहाँ हम क्या करते हैं बच्चों, उस डिजायर्ड जीन को, जीन ऑफ इंटरेस्ट को उसी प्लाज्मिड में लगा देते हैं। जब उसको हम लगा देते हैं तो उस टेक्निक्स को हम क्या कहते हैं बच्चों, रिकम्बिनेशन कहते हैं। तो यहाँ क्वेश्चन ये किया जा रहा है कि रिकम्बिनेशन ही क्यों? रिकम्बिनेशन इसलिए क्योंकि हमको अपना मनचाहा प्रोडक्ट तैयार करना है। अगर हम अपना मनचाहा तैयार प्रोडक्ट तैयार करेंगे तो उसके लिए हमको रिकम्बिनेशन करना पड़ेगा, अर्थात डिजायर्ड जीन को प्लाज्मिड में लगाना पड़ेगा और फिर वो प्लाज्मिड सेल्फ डुप्लीकेटिंग करके बहुत सारे डिजायर्ड प्रोडक्ट को, डिजायर्ड जीन को तैयार कर देता है और उस जीन के द्वारा हम क्या करते हैं, अपना मनचाहा एक्सट्रैक्शन कर सकते हैं। ठीक बच्चों, तो हमको रिकम्बिनेशन की ज़रूरत होती है। अगला जो क्वेश्चन है बच्चों, रिकम्बिनेंट डीएनए डेवलपमेंट, अर्थात रिकम्बिनेंट डीएनए डेवलपमेंट कैसे किया जाता है और साथ ही साथ इस रिकम्बिनेंट डीएनए डेवलपमेंट के लिए जो रिस्पॉन्सिबल वैज्ञानिक हैं बच्चों, आप इसको लिख लेंगे, very very most important for the examination point of view. तो first of all that's first R R DNA was introduced, sorry constructed by the two scientist, that is the Cohen and Boyer. तो कोहन और बॉयर ने सबसे पहले आर डीएनए को डेवलप किया था बच्चों। रिकम्बिनेंट डीएनए डेवलपमेंट किसने किया था बच्चों, आप इसको रिमार्क कर लेंगे। तो कोहेन एंड बॉयर ने सबसे पहले आर डीएनए को डेवलप किया था। तो आर डीएनए टेक्नोलॉजी जिसको हम recombinant R DNA technology, recombinant DNA technology जो हम कहते हैं बच्चों, वो किसको कहते हैं? ये दो साइंटिस्ट थे जिसको हम कोहेन एंड बोयर कहते हैं। तो कोहेन एंड बोयर ने सन उन्नीस सौ बहत्तर ईस्वी में सबसे पहले आर डीएनए को कंस्ट्रक्ट किया था, सबसे पहले आर डीएनए को डेवलप किया था। ठीक बच्चों, तो आर डीएनए का डेवलपमेंट पूरे दुनिया में, पूरे इस जैविक संसार में सबसे पहले आर डीएनए का जब आया, अर्थात रिकम्बिनेंट डीएनए जिसके द्वारा हम मॉडिफिकेशन करते हैं, जीन का मैनिपुलेशन करते हैं बच्चों, डिजायर्ड जीन को हम तैयार करते हैं अपना मनचाहा प्रोडक्ट तैयार करने के लिए जो टेक्निक्स डेवलप किया था बच्चों, वो टेक्निक्स हैं आर डीएनए टेक्नोलॉजी। तो आर डीएनए टेक्नोलॉजी के फादर अगर हम पूछें तो आर डीएनए टेक्नोलॉजी के फादर कौन है बच्चों? कोहेन एंड बॉयर, जिन्होंने उन्नीस सौ बहत्तर ईस्वी में सबसे पहले आर डीएनए को डेवलप किया था। It is very very most important. बच्चों एक चीज़ और आप जान लीजिए कि कोहेन एंड बॉयर बहुत रिचेस्ट पर्सन है, बहुत रिच पर्सन है। क्यों? क्योंकि इन्होंने आर डी एन ए को पेटेंट करा लिया था। आज भी बच्चों आर डी एन ए technology के द्वारा जो प्रोडक्ट तैयार किए जा रहे होंगे उन सब प्रोडक्ट में उनका जो अंश है वो उनके पास पहुँच जाता है। ठीक बच्चों, अर्थात इनमें अर्थात आर डी एन ए के लिए इन्होंने क्योंकि इसको पेटेंट करा लिया था, अब पेटेंट कराने के वजह से अब जितने भी टेक्नोलॉजी अर्थात आर डी एन ए technology के माध्यम से जितने भी प्रोडक्ट तैयार हो रहे होंगे उन सब प्रोडक्ट का जो अंश है वो उनके पास तक पहुंचता है। इसलिए ये बहुत ही, क्योंकि आज बच्चों टेक्नोलॉजी का ही ज़माना है, तो बायोटेक्नोलॉजी के माध्यम से आर डी एन ए technology के माध्यम से ही प्रोडक्ट तैयार किए जा रहे हैं, तो इनको वो पहुंच जाता है। अर्थात ये पेटेंट करा लिए हैं तो इसलिए ये बहुत ज़्यादा रिच पर्सन है। ठीक बच्चों, तो ये दोनों बहुत ही रिच पर्सन हैं। तो ये तो रहा बच्चों genetic engineering R D N A technology में। तो आर डी एन ए technology में होता क्या है बच्चों, पहले आप इसको जान लीजिए, इसमें क्या टेक्निक्स यूज किया जाता है। तो इनमें करते हैं क्या बच्चों, इसी को हम समझाने की कोशिश कर रहे हैं। जो ये चार पॉइंट के विषय हमने बताया कि हम डिजायर्ड जीन ही क्यों निकालते हैं, फिर रिकम्बिनेशन क्या होता है, आर डी एन ए development कैसे किया जाता है, और कोहेन एंड बावर का क्या यूज योगदान है इसमें। तो कोहेन एंड बावर का योगदान यही है बच्चों कि सन उन्नीस सौ बहत्तर ईस्वी में यही इन्हीं लोगों ने सबसे पहले आर डी एन ए technology को डेवलप किया है। <clears throat> तो इसमें होता क्या है बच्चों, आइसोलेशन ऑफ डिजायरेबल जीन। तो इसमें डिजायरेबल जीन को किसी अर्थात कोई ऐसा ऑर्गेनिज्म जिससे हमको निकालना है, recombinant sorry gene of interest या फिर डिजायर्ड जीन जिससे निकालना है, उससे हम क्या करते हैं बच्चों, डिजायर्ड जीन को आइसोलेट कर लेते हैं, पृथक कर लेते हैं। पृथक करने के टेक्निक को हम आगे बताएंगे। रिस्ट्रिक्शन इंडोन्यूक्लियेज एंजाइम के माध्यम से उसको कट करके बाहर निकाला जाता है। तो ये कह देना तो आसान है, लेकिन प्रोसेस थोड़ा सा क्रिटिकल है। जब हम आगे पढ़ाएंगे बच्चों बहुत अच्छे से समझ में आ जाएगा। तो हम क्या करते हैं बच्चों, डिजायर्ड जीन को आइसोलेट करते हैं, निकाल लेते हैं, पृथक कर लेते हैं। फिर क्या करते हैं बच्चों, अब उस डिजायर्ड जीन को किसी बैक्टीरियल प्लाज्मिड के अंदर क्या करते हैं बच्चों, उसको हम इंसर्ट करते हैं। क्यों? क्योंकि बिल्कुल उसी सीक्वेंस में काटना होता है, उसी रिस्ट्रिक्शन इंडोन्यूक्लियेज एंजाइम से जिससे हम डिजायर्ड जीन को काटें, उसी से प्लाज्मिड को भी काटना पड़ता है। और फिर उसके कंप्लीमेंट कॉपी को उसी पर क्या कर दिया बच्चों, अर्थात लाइगेज के माध्यम से उसमें लगा दिया जाता है, चिपका दिया जाता है। अब फिर जब ये हो जाता है तो उसी को हम क्या कहते हैं बच्चों, आर डी एन ए कहते हैं, रिकम्बिनेंट डी एन ए कहते हैं। अब वो जो डी एन ए है बच्चों वो साधारण डी एन ए नहीं है, अब वो प्लाज्मिड नहीं रहा, अब वो क्या बन गया, वो आर डी एन ए बन गया। क्यों? क्योंकि प्लाज्मिड के साथ डिजायर्ड जीन भी लग गया है, तो उसको हम क्या कहते हैं बच्चों, आर डी एन ए कहते हैं, रिकम्बिनेंट डी एन ए कहते हैं। अब इस रिकम्बिनेंट डी एन ए को हम क्या करते हैं बच्चों, किसी वेक्टर के अंदर, अर्थात किसी प्लाज्मिड वेक्टर, फिर वो किसी दूसरे बैक्टीरिया के, अर्थात किसमें, अब वो हम किसी प्लाज्मिड वेक्टर के अंदर हम क्या करते हैं बच्चों, अ, किसी होस्ट, सॉरी किसी होस्ट के अंदर हम क्या करते हैं बच्चों, उसको ट्रांसफ़र कर देते हैं। तो ट्रांसफार्मेंट किया, ट्रा, ट्रांसफॉर्म किया जाता है। तो आगे दिया गया है बच्चों, क्या दिया गया है, Cloned and transferred into the suitable host. अब ये जो डिजायर्ड जीन है बच्चों, डिजायर्ड जीन को हमने किसी प्लाज्मिड के साथ लगा दिया, उसको हमने आर डी एन ए बना लिया, रिकम्बिनेंट डी एन ए बना लिया। अब उस रिकम्बिनेंट डी एन ए को हम करेंगे क्या बच्चों, हम किसी सूटेबल होस्ट के अंदर डाल देंगे। और जब अब जब उस किसी सूटेबल होस्ट के अंदर हम डाल देंगे तो जैसा कि बच्चों आपको पता है कि बैक्टीरिया के अंदर जो प्लाज्मिड होता है, बैक्टीरिया के अंदर उसमें क्या होता है बच्चों, उसमें एक टेंडेंसी पाई जाती है जिसको हम कहते हैं सेल्फ डुप्लीकेशन। तो उसमें सेल्फ डुप्लीकेटिंग, जितनी बार उसका प्लाज्मिड डुप्लीकेट करेगा बच्चों, उतनी ज़्यादा वो, वो भी अर्थात डिजायर्ड जीन भी डुप्लीकेट करेगा। तो चूँकि हमने उसमें डिजायर्ड जीन लगा दिया है, अब जो हमको चाहिए सच सच ऐसा हमको इंसुलिन चाहिए, इंसुलिन चाहिए, लाइपेज एंजाइम चाहिए, लाइपेज बनेगा। तो इंसुलिन और लाइपेज को बनाने के लिए अब जितनी बार वो डुप्लीकेट करेगा, जितना उसका प्लाज्मिड बनता चला जाएगा, उतने डिजायर्ड जीन भी तैयार होता चला जा रहा है। तो उसका क्लोनिंग, उसको हम क्या कहते हैं बच्चों, क्लोनिंग होना। तो वही हम करते हैं बच्चों के सबसे पहले हम डिजायर्ड जीन को आइसोलेट करते हैं, फिर डिजायर्ड जीन को हम प्लाज्मिड के साथ लगाते हैं जिसको हम आर डी एन ए कहते हैं। अब उस रिकम्बिनेंट डी एन ए को हम किसी अप्रोप्रिएट होस्ट के अंदर हम इंसर्ट करते हैं, डाल देते हैं। अब फिर किस में डालते हैं बच्चों, बैक्टीरिया के अंदर। तो वो बैक्टीरिया क्या करता है बच्चों, जितनी बार वो मल्टीप्लाई करेगा उतना ज़्यादा उसका क्लोनिंग बनता चला जाएगा और हमारा डिजायर्ड जीन भी बन जाएगा। तो यही हम प्रक्रिया करते हैं बच्चों की, डिजायर्ड जीन को आइसोलेट करते हैं। आइसोलेट करने के बाद किसी वेक्टर के माध्यम से या डायरेक्ट इंसर्ट भी कर सकते हैं। ठीक बच्चों, इसके टेक्निक को हम आगे बताएंगे कि डायरेक्ट इंट्रोड्यूस भी किया जा सकता है या इनडायरेक्ट इंट्रोडक्शन के लिए हमको क्या करते हैं, किसी वेक्टर का सहारा लेते हैं। ठीक बच्चों, तो हम अपने जीन, जीन ऑफ इंटरेस्ट को किसी वेक्टर के माध्यम से या हम ला, ले जाएंगे या तो फिर डायरेक्ट भी इंसर्ट करते हैं। तो वेक्टर के माध्यम से हम क्या करते हैं बच्चों, प्लाज्मिड वेक्टर का प्रयोग करते हैं, अर्थात बैक्टीरियल प्लाज्मिड में हम उसको क्या करते हैं बच्चों, लगा देते हैं। और लगाने के बाद हम क्या करते हैं उसको, अभी हम आगे बता रहे हैं किस प्रकार से करते हैं। जैसा कि आप देखिए, ये देखिए <clears throat> एक मिनट थोड़ा सा, अब थोड़ा सा हम पहले इसको जान ले बच्चों कि केमिकल इंजीनियरिंग क्या होता है, फिर आगे हम चलते हैं। तो केमिकल इंजीनियरिंग में जैसा कि हम देख रहे हैं, maintenance of sterile <clears throat> that is a contamination free, that is the process where only growth of desired microbes is large, uh, in large quantity to obtain produce, uh, products like enzymes, antibiotics and vaccine. तो इसमें क्या करते हैं बच्चों, एक हम बायोरिएक्टर्स के रूप में, बायोरिएक्टर्स के रूप में यूज करते हैं और केमिकली, अर्थात ये हम क्या करते हैं बच्चों, maintenance of sterile, that is the process where only growth of desired microbes. इसमें हम क्या करते हैं बच्चों, किसी डिजायर्ड माइक्रोब्स का ग्रोथ कराते हैं और फिर क्या करते हैं बच्चों, हाई ह्यूज अमाउंट में हम क्या करते हैं, किसी केमिकल्स का यूज करके, केमिकल्स के माध्यम से हम क्या करते हैं बच्चों, किसी जैसे एंजाइम्स के द्वारा, एंटीबायोटिक्स के द्वारा या वैक्सीन्स के द्वारा क्या करते हैं बच्चों, हम ह्यूमन रेसेस में डेवलपमेंट करते हैं और उनके क्वालिटी को, उनके क्वांटिटी को इम्प्रूव करते हैं, quality as well as the quantity both, इन सबको जो इम्प्रूवमेंट किया जाता है बच्चों, उसको हम केमिकल इंजीनियरिंग के द्वारा करते हैं।
तो maintenance of sterile, that is the contamination free, the process where only growth of desired microbes in large quantity. यहाँ ऐसा प्रोसेस डेवलप करना जिसमें हम डिजायर्ड माइक्रोब्स को क्या करेंगे बच्चों, उनका ग्रोथ कराते हैं, अर्थात उनके लार्ज क्वांटिटी को हम प्राप्त करते हैं। सच एज the कौन कौन बच्चों, enzyme, antibiotic as well as the vaccine. आइए बच्चों पहले हम इसके प्रोसेस को जानें, जब तक हम इसके प्रोसेस को नहीं पढ़ेंगे तो समझ में नहीं आएगा। अगला देखिए जेनेटिक इंजीनियरिंग होता क्या है। अभी आप पढ़ रहे थे जेनेटिक इंजीनियरिंग, तो जेनेटिक इंजीनियरिंग अगर हम डेफिनेशन को देखें बच्चों तो चेंज इन द फिनोटाइप और expressions of the host organism due to the alternation of the genetic material. अर्थात जेनेटिक मटेरियल, जैसा कि मैंने बताया बच्चों कि जेनेटिक कॉन्स्टिट्यूएंट्स में किसी प्रकार का मॉडिफिकेशन कर देने से उसका जो फिनोटाइप होता है बच्चों वो क्या होता है, बदल जाता है। अर्थात किसी भी ऑर्गेनिज्म के फिनोटाइप को बदलना या आ, आ, उसके एक्सप्रेशन को क्या करता करना बच्चों, डेवलप करना। तो कुल मिला के किसी भी ऑर्गेनिज्म के फिनोटाइप में जो डेवलपमेंट होता है बच्चों वो किसी न किसी यांत्रिक के द्वारा होता है। अर्थात कोई अभियांत्रिक मेथड्स हम लगाते हैं, किसी प्रकार का जेनेटिक मेथड्स हम लगाते हैं और जिसके द्वारा उसके जेनेटिक मटेरियल में इंप्रूवमेंट हो जाता है। तो उसके जेनेटिक मटेरियल में किसी प्रकार से, अर्थात उसके स्ट्रेन में जब हम जीन मॉनिपुलेशंस के द्वारा, जीन मॉडिफिकेशंस के द्वारा उसके फिनोटाइप को बदल देते हैं, उसका जो एक्चुअल फॉर्म था बच्चों उसको हम चेंज कर देते हैं। जो नेचर के द्वारा दिया गया एक नेचुरल फॉर्म था उसको हम किसी जेनेटिक इंजीनियरिंग को डेवलप करके, किसी मेथड्स को यूज करके, बायोटेक्नोलॉजी का यूज करके जब हम उसके पूरे फिनोटाइप को बदल दें, उसके पूरे बाह्य आकार को बदल दें, तो उस प्रक्रिया को हम जेनेटिक इंजीनियरिंग कहते हैं। ठीक बच्चों, it is very very most important. आइए बच्चों हम जानने की कोशिश करते हैं प्रिंसिपल्स ऑफ बायोटेक्नोलॉजी। जो जो हम अभी बात कर रहे थे, मैंने कहा कि जब तक इसको देखेंगे नहीं समझ में नहीं आएगा। आइए हम प्रिंसिपल्स ऑफ बायोटेक्नोलॉजी को समझने की कोशिश करते हैं। तो यहाँ देखिए बच्चों, सबसे स्पष्ट ढंग से दिया गया है कि ये किसी ऑर्गेनिज्म का जिसको हम जो जो चीज़ हमको चाहिए, सच एज हम इंसुलिन को बनाना चाहते हैं, किसी एंजाइम को बनाना चाहते हैं, किसी हार्मोन्स को बनाना चाहते हैं, तो उसके लिए जो रिस्पॉन्सिबल जीन होता है बच्चों उसको हम डिजायर्ड जीन कहते हैं, या हम उसको फॉरेन जीन कहते हैं, या हम उसको एलियन जीन कहते हैं, या हम उसको पैसेंजर जीन कहते हैं, या हम उसको जीन ऑफ इंटरेस्ट कहते हैं। उसको कईयों नाम से जाना जाता है। तो जिस चीज़ को हमें प्राप्त करना है, जैसे हमारे शरीर में इंसुलिन की कमी हो गई है, डायबिटीज़ हो गया, तो इस इंसुलिन को बनाने के लिए जो रिस्पॉन्सिबल जीन होता है बच्चों उसको हम आइसोलेट करेंगे और उसी जीन का नाम होता है desired gene, foreign gene, alien gene, passenger gene या फिर जीन ऑफ इंटरेस्ट होता है। ठीक बच्चों, सच एज किसी एक को एग्जाम्पल लेकर चल रहे हैं हम कि जैसे हमने बताया कि इंसुलिन को निकालना, इसी प्रकार से यहाँ एक दूसरा एग्जाम्पल पेश किया जा रहा है, एंटीबायोटिक रेजिस्टेंट जीन, एक ऐसा जीन जो एंटीबायोटिक को रेजिस्टेंस करे, है ना बच्चों। तो एक ऐसा एंटीबायोटिक रेजिस्टेंस जो किससे लिया गया बच्चों, साल्मोनेला टाइफी से। किससे लिया गया बच्चों, साल्मोना, साल्मोना, साल्मोनेला टाइफी, जिसका नाम है, उसके अगर उसके स्ट्रेन की बात करें तो साल्मोनेल, साल्मोनेला टाइफी म्यूरियम। क्या नाम है बच्चों, साल्मोनेला टाइफी म्यूरियम, लिख लीजिए।
साल्मोनेला टाइफीम्यूरियम एक ऐसा स्ट्रेन है बच्चों जिसको, जिसके लिए हमको एक डिजायर्ड जीन, उसी अर्थात डिजायर्ड जीन अर्थात जो जीन ऑफ इंटरेस्ट है उसको हम आइसोलेट करेंगे। और हमको क्या बनाना है बच्चों, हमको बनाना है एंटीबायोटिक रेजिस्टेंट जीन तैयार करना है, ठीक बच्चों, जिससे टाइफाइड की बीमारी ना होने पाए, ठीक बच्चों। तो आइए हम बात करते हैं। तो सबसे पहले हम ये जान लेते हैं कि ये डिजायर्ड जीन होता क्या है, जीन ऑफ इंटरेस्ट कहते किसे हैं, एलियन जीन है क्या। तो हम एक एक के विषय में बात करते हैं। Must be able to replicate, एक ऐसा जीन होना चाहिए बच्चों जो क्या करे, सेल्फ डुप्लीकेशन करे, अर्थात उसमें सॉरी रिप्लिकेशन की प्रक्रिया होनी चाहिए। Must be able to replicate अर्थात उसमें रिप्लिकेशन करने की प्रक्रिया अर्थात टेंडेंसी पाई जानी चाहिए। दूसरा क्या है बच्चों, it is only possible if desired gene become part of chromosome. ये तभी पॉसिबल हो सकता है जब वो डिजायर्ड जीन क्रोमोसोम का पार्ट बने, है ना बच्चों। अर्थात जब ये क्रोमोसोम का पार्ट होगा तभी ये डिजायर्ड जीन में सेल्फ रिप्लिकेशन आ सकता है। सेल जो रिप्लिकेशन की प्रक्रिया है बच्चों वो तभी पॉसिबल हो सकता है जब वो किसका पार्ट हो, क्रोमोसोम का, या extra chromosomal DNA which has origin of replication. अर्थात ये ऐसे अ, अ, मतलब ये जो डिजायर्ड जीन है बच्चों वो उसके साथ जुड़े जिसमें सेल्फ अर्थात ओरिजिन ऑफ रिप्लिकेशन देखने, ओ आर आई साइट जो जिसमें देखने को मिले। तो ओ आर आई साइट किसमें देखने को मिलता है बच्चों, बैक्टीरियल सेल में देखने को मिलता है, प्रोटोप्लाज्मिक सेल में देखने को मिलता है। तो जो हमारा सॉरी प्रोटोप्लाज्मिक कर रहे हैं, सॉरी प्रोकैरियोटिक सेल में, तो जो हमारा प्रोकैरियोटिक होता है बच्चों, तो प्रोकैरियोटिक सेल में सच एज द बैक्टीरिया में ओ आर आई साइट देखने को मिलता है, अर्थात ओरिजिन ऑफ रिप्लिकेशन देखने को मिलता है। तो वो जो ओरिजिन ऑफ रिप्लिकेशन जिसमें देखने को मिलता है वो क्या होता है बच्चों, एक्स्ट्रा क्रोमोसोमल डीएनए होता है। अर्थात बैक्टीरिया में आप देखेंगे तो दो डीएनए होता है, एक होता है जो उसका खुद का डीएनए होता है जिसको हम मेन डीएनए कहते हैं, जिसमें उसके जेनेटिक कॉन्स्टिट्यूएंट्स होते हैं, अर्थात उसके जेनेटिक मटेरियल होते हैं। और एक दूसरा जो होता है बच्चों वो एक्स्ट्रा क्रोमोसोमल डीएनए होता है जो बैक्टीरिया के लिए नॉन एसेंशियल होता है, उसके लिए उसका कोई यूज़ नहीं है। वो एक्स्ट्रा क्रोमोसोमल डीएनए बच्चों हम लोगों के लिए ज़्यादा यूजफुल है, मैनकाइंड के लिए, मैन वेलफेयर के लिए उसका बहुत बड़ा उपयोग है, जबकि बैक्टीरिया के लिए उसका बहुत ज़्यादा उपयोग नहीं है, है ना बच्चों। तो आ, थोड़ा बहुत जो उपयोग है हम आगे बताएंगे। प्लाज्मिड का बहुत ज़्यादा उपयोग बैक्टीरिया के लिए भी है, लेकिन वो अभी हम बाद में डिस्कस करेंगे क्या उपयोग होता है, क्योंकि बच्चों इसमें ही, इसी प्लाज्मिड के द्वारा ही वो क्या करता है, उसमें रिस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लियेज एंजाइम के द्वारा ही क्या करता है वो बच्चों किसी प्रकार का कोई जब एंटीजन उसके बॉडीज़ के अंदर आता है तो उसको कट कट के क्या कर देता है बच्चों, बर्बाद कर देता है, काट डालता है, क्योंकि उसके अंदर रिस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लियेज एंजाइम पाया जाता है। तो ये सब प्रक्रिया हम आगे समझाएंगे। फिलहाल अभी आप यहाँ जानिए कि ये ज़्यादा से ज़्यादा उपयोगी, जितना बैक्टीरिया के लिए जितना उपयोगी नहीं होगा उससे कहीं ज़्यादा उपयोगी हम लोगों के लिए होता है, क्योंकि हम लोग इसी के द्वारा ही आर डी एन ए का डेवलपमेंट करते हैं और अपना मनचाहा प्रोडक्ट तैयार करते हैं। तो यही कहा जा रहा है बच्चों, डिजायर्ड जीन है क्या? डिजायर्ड जीन में क्या होना चाहिए बच्चों? Must be able to replicate, अर्थात इसमें रिप्लिकेशन करने की प्रक्रिया होनी चाहिए और ये तभी पॉसिबल होगा जब वो किसी क्रोमोसोम का पार्ट हो और कोई किस क्रोमोसोम का पार्ट हो, एक्स्ट्रा क्रोमोसोमल डीएनए के रूप में पाया जाए, और वो एक्स्ट्रा क्रोमोसोमल डीएनए जो होता है बच्चों वो ये होता है। अर्थात बैक्टीरिया के अंदर जो ये प्लाज्मिड पाया जाता है बच्चों, जैसा कि आप देख रहे हैं ये बैक्टीरियल सेल है, तो बैक्टीरियल सेल के अंदर देख रहे हैं ये बैक्टीरियल डीएनए है ना, जिसमें इसके टोटल जो है जेनेटिक कॉन्स्टिट्यूएंट्स देखने को मिल रहे हैं, अर्थात इनका जो जेनेटिक मटेरियल है बच्चों वो ये है। और साथ ही साथ यहाँ आप जो प्लाज्मिड देख रहे हैं, ये प्लाज्मिड की संख्या बच्चों किसी बैक्टीरिया में एक से लेकर बहुत ज़्यादा हो सकते हैं, अर्थात एक भी हो सकते हैं या बहुत ज़्यादा भी हो सकते हैं, है ना बच्चों। तो ये, ये, ये जो होता है बच्चों ये स्पीसीज स्पेसिफिक होता है, हर एक स्पीसीज में अलग-अलग होते हैं। तो ये जो प्लाज्मिड होता है बच्चों, आप देख रहे हैं कि ये देखिए इस, ये प्लाज्मिड के अंदर क्या पाया जा रहा है, अर्थात ओरिजिन ऑफ रिप्लिकेशन। तो जिसमें ओरिजिन ऑफ रिप्लिकेशन होगा वही रिप्लिकेशन कर पाएगा और वही ज़्यादा से ज़्यादा मल्टीपल कॉपी तैयार कर पाएगा, वही क्लोनिंग करा सकता है। तो ये प्रक्रिया जो पाई जाती है बच्चों वो प्रोकैरियोटिक सेल के अंदर अर्थात बैक्टीरियल सेल के अंदर देखने को मिलता है, ठीक बच्चों। तो डिजायर्ड जीन हमारा किसके साथ लगेगा, जिसमें सेल्फ अर्थात ओरिजिन ऑफ रिप्लिकेशन जिसमें पाया जाता हो, अर्थात एक्स्ट्रा क्रोमोसोमल डीएनए के साथ। अब दूसरा अगर हम बात करें बच्चों, तो ये जैसे हमारा ये जो डिजायर्ड जीन है, ये डिजायर्ड जीन किसके साथ फिट होगा, वो इसके साथ फिट होगा जिसको हम व्हीकल कहते हैं। क्या कहेंगे बच्चों, इसी को हम व्हीकल कहते हैं, इसी को हम वेक्टर डीएनए भी कहते हैं। क्या कहते हैं बच्चों, इसी प्लाज्मिड का क्या नाम है बच्चों, प्लाज्मिड को हम व्हीकल, अर्थात ये क्या है, ये एक गाड़ी है, एक मोटर है, अर्थात किसी मोटर के द्वारा, जैसे हम लोग बच्चों पढ़े हैं, अ, अ, हम लोग पढ़े हैं पैरासिटोलॉजी में कि जैसे हमको मलेरिया फीवर हो जाता है, तो मलेरिया फीवर के लिए जो पॉजिटिव ऑर्गेनिज्म है वो कौन होता है बच्चों, प्लाज्मोडियम। तो क्या प्लाज्मोडियम सीधे चल के हमारे शरीर के अंदर एंट्री कर जाता है? ऐसा तो नहीं है, उसके लिए कोई ना कोई वेक्टर होता है। तो उसके लिए जो सेकेंडरी होस्ट जो वेक्टर है, वो वेक्टर कौन होता है बच्चों, मॉस्क्यूटो। अर्थात मॉस्क्यूटो जब हमको बाइट करती है तब वो प्लाज्मोडियम जो ऑर्गेनिज्म है बच्चों, अर्थात जो पॉजिटिव ऑर्गेनिज्म मलेरिया के लिए, उस प्लाज्मोडियम को हमारे शरीर के अंदर इंजेक्ट कर देती है। तो यहाँ व्हीकल अर्थात एक गाड़ी के रूप में, एक, अ, पैसेंजर, एक पैसेंजर के रूप में किसने काम किया, अर्थात ये सॉरी मैसेंजर के रूप में, तो ये किसने काम किया, एक व्हीकल्स के रूप में, एक गाड़ी के रूप में, एक वेक्टर के रूप में जो काम किया बच्चों वो मॉस्किटो ने किया। ठीक इसी प्रकार से जब किसी डिजायर्ड जीन को किसी अप्रोप्रिएट होस्ट के अंदर डालना है तो वो कैसे जाएगा, अपने आप तो जा नहीं सकता। तो ये जो डिजायर्ड जीन है बच्चों, ये डिजायर्ड जीन, सॉरी इसको हम फिर से देखते हैं, ये जो सॉरी ये जो डिजायर्ड जीन है बच्चों, ये जैसा कि आप ये देख रहे हैं, ये डिजायर्ड जीन ये प्लाज्मिड के द्वारा, और ये प्लाज्मिड हमारा व्हीकल का काम करेगी, अर्थात एक गाड़ी का, एक कार का काम करेगी। और ये क्या करेगी बच्चों, इस डिजायर्ड जीन को अपने साथ लगाकर क्या करेगी बच्चों, किसी अप्रोप्रिएट होस्ट के अंदर ले जाएगी। तो ये जो प्लाज्मिड है ये व्हीकल डीएनए के रूप में जानी जाएगी और वेक्टर डीएनए के रूप में, अर्थात ये वेक्टर भी है, वाहक भी है और साथ ही साथ व्हीकल के रूप में काम करेगी। तो आइए हम जानते हैं कि ये है क्या। तो क्रोमोसोम, क्रोमोसोमल और extra chromosomal DNA which has origin of replication, तो व्हीकल वही बन सकती है, अर्थात वेक्टर के रूप में वेक्टर डीएनए वही हो सकता है जिसमें क्या हो बच्चों, ओरिजिन ऑफ रिप्लिकेशन देखने को मिले, और यही होता है एक्स्ट्रा क्रोमोसोमल डीएनए। कौन है बच्चों, यही है एक्स्ट्रा क्रोमोसोमल डीएनए जो व्हीकल के रूप में काम करेगा। और इसमें आप देख रहे हैं कि ये क्या देखने को मिल रहा है, इसमें ओरिजिन ऑफ रिप्लिकेशन देखने को मिल रहा है। आगे आइए जानते हैं, जैसा कि बच्चों आप देखिए, तो जो वहाँ डिजायर्ड जीन था, ये देखिए डिजायर्ड जीन, मैंने बताया था कि यहाँ introduction of the restriction endonuclease enzyme, अर्थात रिस्ट्रिक्शन इंडोन्यूक्लिएज एंजाइम्स के द्वारा हम डिजायर्ड जीन को कट करते हैं और फिर उसी रिस्ट्रिक्शन इंडोन्यूक्लिएज एंजाइम के द्वारा हम प्लाज्मिड को भी कट करेंगे, और सेम उसी कंप्लीमेंट में, अर्थात उसी जिस प्रकार से आप उसको काटेंगे डिजायर्ड जीन को, ठीक उसी रिस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लिएज एंजाइम के सहारा से हम प्लाज्मिड को भी काटते हैं। और क्यों काटते हैं? क्योंकि वो रिस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लिएज एंजाइम उस सीक्वेंस को पहचानता है और उसी सीक्वेंस पे जाके काटेगा, और फिर वो क्या होता है बच्चों, उसी का कंप्लीमेंट कॉपी बनाता है और उसी कंप्लीमेंट कॉपी को यहाँ सेट कर देता है। तो देखिए आप यहाँ देखिए, तो ये था प्लाज्मिड था, अब प्लाज्मिड को रिस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लिएज एंजाइम के द्वारा ये पूरा एरिया काट दिया गया है और उतना एरिया काटा है रिस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लिएज एंजाइम ने जितना डिजायर्ड जीन है। अब इस डिजायर्ड जीन को यहाँ फिट कर लिया गया, किसके द्वारा, अर्थात introduction ऑफ लाइगेज, अर्थात लाइगेज काटने के लिए रिस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लिएज एंजाइम और जोड़ने के लिए लाइगेज एंजाइम, चूँकि जो कटा है उसको जोड़ना पड़ेगा, तो इस साइड को जोड़ने के लिए जहाँ ये कट हुआ था बच्चों, इसको जोड़ने के लिए लाइगेज की आवश्यकता होती है, गम की आवश्यकता होती है, तो ग्लू की आवश्यकता होती है जिसके द्वारा ये जुड़ेगा। तो इस जब जुड़ गया बच्चों, तो इसी को हम कहते हैं रिकम्बिनेंट डीएनए, आर डीएनए कहते हैं। क्या कहते हैं बच्चों? आर डीएनए, या इसको हम काइमेरिक डीएनए भी कहते हैं। It is very very most important, आप इसको रिमार्क कर लेंगे, लिख लेंगे। तो आर डीएनए क्या है बच्चों, जब किसी डिजायर्ड जीन को किसी प्लाज्मिड के द्वारा जोड़ दिया जाता है तो इस प्रकार से बना हुआ जो डीएनए होता है उसी का नाम होता है रिकम्बिनेंट डीएनए। और इसी रिकम्बिनेंट डीएनए को सबसे पहले बोयर एंड कोहेन ने उन्नीस सौ बहत्तर ईस्वी में तैयार किया था। ठीक बच्चों, तो सबसे पहले आर डीएनए, पहली बार आर डीएनए को किसने कंस्ट्रक्ट किया, किसने मॉडिफाई बनाया, प्रिपेयर किया बच्चों? बोयर एंड कोहेन ने। और कब किया था? उन्होंने सन उन्नीस सौ बहत्तर ईस्वी में किया। अब ये हमारा बन के तैयार हो गया आर डीएनए।
अब इस आरडीएनए को हम क्या करेंगे बच्चों, किसी दूसरे बैक्टीरिया सेल के अंदर अर्थात किसी दूसरे प्रोकैरियोटिक सेल के अंदर हम ट्रांसफ़र करेंगे। अर्थात इसके लिए हम क्या करेंगे बच्चों, सुटेबल होस्ट देखेंगे। ये भी एक बैक्टीरिया होता है, तो सुटेबल होस्ट के अंदर इस हम आरडीएनए को क्या करेंगे बच्चों, हम डाल देंगे। जब हम उसको ट्रांसफ़र कर देंगे बच्चों, तो ट्रांसफ़र होने के बाद वहाँ चला जाएगा। तो ई कोलाई में क्या होता है बच्चों, जो, जो हमने आरडीएनए डाला है, ये आरडीएनए चूँकि ऑर्गेनिज्म सेम है, प्रोकैरियोटिक सेल है, तो वहाँ ये क्या करेगा बच्चों, आरडीएनए जब जाएगा तो ये सेल्फ डुप्लीकेटिंग करेगा, अर्थात बहुत सारे कॉपी बना लेगा। तो यहाँ देखेंगे क्लोनिंग कहते हैं उसको। सॉरी, एक चीज़ और जान लीजिए, अब जब ये होस्ट के अंदर चला गया बच्चों, तो होस्ट के अंदर अब जब बना है जो ऑर्गेनिज्म, अर्थात अब ये होस्ट जो बन गया है वो कैसा होस्ट हो गया, अब उस होस्ट का नाम जो हो गया बच्चों, उसका नाम हो गया जेनेटिकली मॉडिफाइड ऑर्गेनिज्म। वो कैसा ऑर्गेनिज्म बन गया बच्चों, जेनेटिकली मॉडिफाइड ऑर्गेनिज्म बन गया, अर्थात वो मॉडिफाइड कर दिया गया है, उसके जीन में मैनिपुलेशन किया जा रहा है, अर्थात ये कोई साधारण ऑर्गेनिज्म अब नहीं रह गया, उसको हम कहेंगे जेनेटिकली मॉडिफाइड ऑर्गेनिज्म। ठीक बच्चों, क्यों? क्योंकि उसके अंदर आरडीएनए को इंसर्ट कर दिया गया है। ठीक बच्चों, इसी प्रकार से आप देखेंगे जो मैंने बताया ना कि बीटी ब्रिंजल जो बनाया गया है, बीटी ब्रिंजल के अंदर भी क्या किया जाता है, अर्थात उस कीड़े को मारने के लिए रिस्पॉन्सिबल आरडीएनए क्या किया जाता है, उसके उस प्लांट के अंदर इंजेक्ट कर दिया जाता है, और उस प्लांट को अब क्या कहेंगे, जेनेटिकली मॉडिफाइड प्लांट कहेंगे। क्या कहेंगे बच्चों, जेनेटिकली मॉडिफाइड प्लांट कहेंगे, क्योंकि उसके अंदर उस कीड़े को मारने के लिए रेजिस्टेंट जीन डाल दिया गया है जो उस कीड़े को मार डालेगा। तो वो अब, अब जो पहले तो वो जो प्लांट था वो कैसा था, वो साधारण प्लांट था, लेकिन जब उस प्लांट के अंदर उस पेस्ट को मारने के लिए जीन ट्रांसफ़र कर दिया गया है आरडीएनए के रूप में, तो अब वो कोई साधारण नहीं रह गया, अब वो कैसा प्लांट बन गया बच्चों, वो जेनेटिकली मॉडिफाइड प्लांट बन गया। तो इसी प्रकार से ये जो ऑर्गेनिज्म है जिसको हम ई कोलाई कहते हैं बच्चों, ई कोलाई के अंदर जब आप आरडीएनए को इंसर्ट कर देंगे तो इस प्रकार से वो बना ऑर्गेनिज्म जो होगा बच्चों, वो जेनेटिकली मॉडिफाइड ऑर्गेनिज्म कहा जाएगा। अब इस ऑर्गेनिज्म के अंदर बहुत सारे मल्टीप्लिकेशन होगा, अर्थात तो ये मल्टीपल कॉपी बनेगा, वहाँ बहुत सारे माइटोसिस की प्रक्रिया होगी और बहुत ज़्यादा making the multiple identical copy of any template DNA, अर्थात टेम्पलेट डीएनए का जो हम डिजायर्ड जीन डाले थे बच्चों, ये वाला पार्ट, अर्थात ये हमारे डिजायर्ड जीन का मल्टीपल कॉपी बनता चला जाएगा। ठीक बच्चों, जितना हमको चाहिए उतना वो तैयार हो जाएगा। तो इस प्रकार का जो मल्टीपल कॉपी बनता है उसी को हम क्लोन कहते हैं, अर्थात क्लोनिंग कहते हैं। ठीक बच्चों, तो ये पूरा प्रोसेस जो है बच्चों, ये क्या, क्या था बच्चों, it is the process of the R D N A technology, और यही है मॉडर्न बायोटेक्नोलॉजी का प्रोसेस। पूरे प्रोसेस को हम यहीं, यहीं से पढ़ेंगे बच्चों। पूरा ये जो ये पूरा किया गया है बच्चों, इस पूरे टेक्निक्स को, इस पूरे प्रोसेस को हम एक एक करके बहुत अच्छे से पढ़ेंगे। ठीक बच्चों, तो आज की वीडियोस में बच्चों हम लोगों ने इसके introduction और कुछ बेसिक प्रिंसिपल्स को जानने की कोशिश की। उम्मीद है बच्चों आज का लेक्चर आपको बहुत अच्छे से समझ में आया होगा। अगर बच्चों लेक्चर्स बहुत अच्छे से समझ में आए तो ज़्यादा से ज़्यादा वीडियोस को लाइक करें, शेयर करें। सबसे पहले बच्चों, अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें, जिससे कि हमारे जो नए नए नोटिफिकेशन बन रहे हैं, जो नए नए नोटिफिकेशन हो बच्चों, वो आपके पास तक पहुंचते रहें। ठीक बच्चों, तो आ, आ, बच्चों अगर आपके और यार दोस्त पढ़ाई कर रहे हो, मेडिकल तैयारी कर रहे हो, किसी कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन के साथ साथ academic भी, अगर B A B S C sorry B S C M S C या फिर और किसी पैरामेडिकल के कोर्सेज कर रहे हैं बच्चों, तो उनको भी आप शेयर करें, जिससे उनकी भी तैयारी सुचारू रूप से चल सके। ठीक बच्चों, किसी प्रकार का कोई सुझाव हो, किसी प्रकार का कोई प्रॉब्लम्स हो बच्चों, तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें, जिससे हमको ये पता चले कि आपको कोई प्रॉब्लम अगर हो रही तो उसका समस्या का समाधान हम कर सकें। मिलते हैं बच्चों नेक्स्ट वीडियोज़ में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए बच्चों धन्यवाद।